टीवी वन के नहायद दिल्चेस्ट ड्रॉमो और इंटर्चेन्मिन्ट से भरपूर शोस किसी भी वक्त देखने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें या हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आईकॉन पर क्लिक करें नू से जुने की ये सौबात है आस्मा से नूर की परसात है या नूर या नूर या नूर हट जाए है यहां से प्रीज हट जाए है क्या कर रहे हैं आप लो जी मुझे मालू मैं होने रहे हैं जी बिसमिल्ला रह्मान रहीम आज पहला रमजान है आज उसकी खास ट्रांसमिशन है और ये तीस दिन ट्रांसमिशन चलेगी आए शुरू करते हैं तनम परसूदा जाँ पारा तनम परसूदा जाँ पारा जेह जराँ या रसूदा जाँ पारा जेह जराँ या रसूद आल्ला दिलं पज मुर्दा वारा दिलं पज मुर्दा वारा जेशियां या रसूद आल्ला तनम चुसुए मन गुजर आरी मने मिस कीने नादारी पिदाए नक्षना लेनत पिदाए नक्षना लेनत कुनम जाँ या रसूद आल्ला फिदाए या रसूद आल्ला तनम चुसुए मन गुजर आरी मने मिस कीने नादारी मने मिस कीने नादारी पिदाए नक्षना लेनत पिदाए नक्षना लेनत कुनम जाँ या रसूल आल्ला तनम जिकारदा फिष हैरानम सियाह शुद रोजे इस्यानम सियाह शुद रोजे इस्यानम पशीमानम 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 पशिमा या रसूल आल्ला तनम परसुदा जा पारा जहिजरा या रसूल आल्ला दिलं पजमुर्दा बारा जे इसिया या रसूल आल्ला तनम बिस्मिल्ला रह्मान रहीम इत्दा उस नाम से इले वीजे शुक्रिया कोई बात निए सेट है जी अच्छा सेट है लेकिन इन सेट से कहीं बड़ी बातें जो हैं इस सेट पे होंगी जहां हम बैट के बात करेंगे आप से मुलाकात करेंगे आपके टेलिफोन कॉल्स लेंगे आपकी बातें सुनेंगे आपको बहुत सारे नामात देंगे इस सारी चीजें होंगी, लेकिन मैं वहीं से शुरू कर रहा हूँ, जहां से मुझे है हुकम अजा लाइलाह लाइलालाह। और मैं वो दूंगा, मैं वो बात करूंगा, जो मैं करना चाहता हूँ. जतने बी owners हैं, companies के, factories के, channels के, तमाम owner से मेरी एक request है, रमज़ान बहुत महा है, बहुत महा है, और बड़ा महा रमजान है, बहुत महा हाई हुई विए हुई तनख़ा दे दीजिए, पहले दे दीजिये तनख़ा, तनख़ा के साथ छोटा सा bonus दे दीजिए, इस बार अपने profit में से कुछ हिस्सा निकाल के गरीबों को दे दीजे इस बार बड़म बड़ी मुश्किल है हमने एक साल COVID का बड़े शदीद अंदाज में गुजारा है और ये बड़ी मुश्किलात है हम यहां मज़े मज़े की बातें भी करेंगे हिउमर मेरे अंदर है तो हिउमर तो जरूर आएगा लेकिन साथ साथ मैं काप रहा हूँ ये रमजान गुजारते वक्त बिकास एक तो ये साद़त बहुत बड़ी है दूसरी बात है मैं काप इसलिए रहा हूँ बेकिस मुझे नहीं पता के गरीबों का क्या होगा मुझे नहीं मालूम के वो खजूर कितनी आसानी से किसी को मिल सकेगी वो पानी का अब तो देखे रमजान अफ़तार तो अफ़तार में वो दुनिया में कहीं भी रहें हम खुश रहते हैं अगर हम तीस दिन में यह सीख गए कि हम एक दूसरे का ख्याल रखना है तो बाकी 11 महीने भी हम एक दूसरे का ख्याल रखेंगे तो हर रोज मैं आपसे बस इतनी इलतमास करूँगा आके दर्खास्त करूँगा अपने प्राइम मिनिस्टर से दर्खास्त करूँगा अपने प्रेजिडंट से दर्खास्त करूँगा अपने अलमा से दर्खास्त करूँगा अपने सियासी लीडर से दर्खास्त करूँगा अपने अदारों से दर्खास्त करूंगा खुदारा पाकिस्तान के लोगों के लिए आगे बढ़के मदद कीजे पाकिस्तान के लोगों को और हमें लंगर नहीं चाहिए हमें नौकरियां चाहिए हमें मचली मद्दें, मचली पकड़ना सिखा दें इंडिस्ट्रीज लगाएं आईए मिल के पाकिस्तान के लिए काम करते हैं इस रमजान सब कुछ बदल देते हैं इस रमजान आईए पाकिस्तान को मजबूत बनाते हैं आईए पाकिस्तान को और मजबूत करते हैं आईए उसके लोगों को और मजबूत करते हैं आईए एक जाने की ये सौगात है, आसमा से नूर की परसात है, या नूर, या नूर, या नूर. इनके वालिद इस जहाने फानी से कूच कर गए तो सबसे पहले तो उनकी मख़िरत की दुआ है और वो एहमद पर बड़ा फखर करते थे क्योंकि एहमद बहुत अच्छा पढ़ते है लेकिन यहां एक और बात है, मैं यह करना चाहता हूँ लोग यहां मेरे पास आते हैं और मुझसे कहते हैं क्ए एक मौका दे दीजिए और वो पतहन ने मुझे क्या समझते है मैं आपको भी कह रहा हूँ और तमाम लोग जो मुझे देख रही हूं उनको भी कह रहा हूँ न तो मुझ में कोई صलाहियत है नह मैं आपको मौक्वा दे सकता हूँ मेरा आपको कोई अहसान नहीं है अगर आप यहाँ इस जगा आके पढ़ते हैं आपका और खुदा का मामला है बाखुदा, बाखुदा मैं रोजे से हूँ मैं आपको कोई अहसान नहीं करता यह आपकी सलाइफ है अगर अगर हुकम है तो आप यहाँ आके नाथ पढ़ेंगे या कोई भी परफॉर्मस दे देंगे साहर लोगी आपके लिए कुछ नहीं करता आपके लिए अल्लह तालह करता तो खुदा का वास्ता मुझे आप बिलकुल मैं आपको यहाँ भी और वहाँ भी हर जगा माफ करता हूँ हर जगा भाई मुझे माफ रखो मेरे गुनाहों का बोज बढ़ता है मुझे अपनी कबर में जाना है खुदा का वास्ता मेरा शुक्रिया मत अदा करा खुदा का वास्ता मैं हाँ जोड़ रहा हूँ आपके सामने मुझे नहीं चाहिए आपको शुक्रिया मैं गुनादार होता हूँ भाई आप में सलायात है आप यहां आते हो आप हुजूर की नाथ पढ़ते हो या वैसे कोई परफॉर्मंस देते हो मैं किसी भी काबल नहीं मैं भी आप ही की तरह से अलामिया की नौकरी पे हूँ भाई तो मुझे ऐसा ही रहने दे मुझे कुछ ने चाहिए मैं एक आम सा आदमी हूँ और मैं आम ही बात करता हूँ बस उसको उतना ही रहने दे आपके नात की तरफ चलते हैं बेटा आज तो कर दी आज के बाद मत करना और यह आप लोगों के लिए भी है आप जो घर पे बैटे देख रहे हैं कभी जिन्दगी में मुझे से मुलाकात हो जाओ जिन्दगी में आपको भी मेरे शोपे आके कुछ भी करें मेरा शुक्रिया मत अदा किजेगा अल्ला ताला की तरफ से हुक्म था तो आप आए मैंने कुछ नहीं किया आपका हुजूर एसाथ कुई इन्तिजाम हो हो जाए सलाम के लिये हाज गुलाम हो जाए मैं सिर्फ देख लुए के लुए के बार सब्स गुंबद को लुए के लुए के बार सब्स गुंबद को भला से फिर मेरी दुनिया में शाम हो जाए हुजूर आप जो चाहे तो कुछ नहीं मुश्किल हुजूर आप जो चाहे तो कुछ नहीं मुश्किल सिमत के फासला ये चंदगा में हो जाए हुजूर आप हुजूर आप कुई इंतिजाम हो जाए सभानला बहुत अच्छा बिटा बहुत अच्छा तुमसे मैंने कभी बात ही नहीं की बताओ तुम्हारे वालिद की सबस अच्छी क्या बात थी नाथ से बहुत जाधा महबत करते थे सरकारकी नाथ से अकसर मुझसे रमजानों में भी रोज महींका बहुत जादाथ हो जाए और मंगते खालियात ना लोटे कितनी मिली खेरात ना पूछ हो जाए परसात है यानू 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 सेवलक वाड में जब हमारे बच्ची को जनम लिया उसमें का कि यह जिन नहीं बचेगी बहुत परशन होगया मर्ग उस वक्त में रो रहा था कि क्या करें अब पाकिस्तान में हर साल लाखो बच्चे अपनी जान खो बैटते हैं कई अपनी पहली साल गिरा भी नहीं मना पाते चाइड लाइफ फांडेशन दो हजार दस से एकत्स लाख से जायद बच्चों की जान बचा चुका है लेकिन लाखो बच्चे आज भी सिर्फ एक चीज़ मांगते हैं जीने का एक और मौका अब भी दे सकते हैं पाकिस्तान के बच्चों को अपनी सकात से जीने का एक और मौका और मेरे पास चाइल लाख फांडेशन से मौझूद है इरफान हबीब साब साब अलाम लेकूम वालेक। कैसे हैं इसलाम अलाम नेलेक। बहुत बहुत शुक्रीया और तर्श्रीव रगती हैं मौतरमा आबदा असन साहिबा किसे हैं आप ठीक ठाक हैं अच्छा जी सबसे पहले तो थोड़ सा बता देजी ये चाइल लाइफ फाउंडेशन है क्या क्या करती है चाइल लाइफ फाउंडेशन एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप इधारा है जो के कोशिश ये करता है कि जो गरीब माबाप हैं उनको जहनी सकून फराम करें और जहनी सकून इस तरह फराम करें कि इस वक जो बच्चों की अमर्जनसी रूम्स हैं गरीब बच्चा गरीब तर बच्चा और बीमार तर बच्चा वो एक गॉर्मिंट या सरकारी हस्पताल की एमर्जनसी में जाता है तो वहाँ पे Child Life Foundation की जो एमर्जनसी है वहाँ पे हम मुफ्त दवाओं के साथ मुफ्त इलाज फराम कर रहे हैं 24 घंटे फराम कर रहे हैं और वर्ल्ड क्लास फराम कर रहे हैं तो सब कैसे सपोर्ट कैसे करते हैं लोग कैसे करते हैं जितने पाकिस्तान के मुफ्यर बिजनसमेन हजरात हैं वो है प्लिस हकूमत हमें सपोर्ट कर रही है, बहुत बड़ी सपोर्ट है हुकूमती और कब से आप लोगी काम कर रहे हैं? दस साल हो गए हैं दस साल हो गए हैं जी हाँ, और दस साल हो गए हैं हम अल्हम्दलिल्ला अब तक 31 लाक बच्चों को ट्रीट कर चुके हैं और दो का तक 31 लाज प्राइशन होते हैं दिकत बिलकुल नहीं आती है जब आप दिल से काम करते हैं और मैं ये समझती हूँ कि जब आपका काम आपके लिए सुकून का एक जरिया बन जाता है जब आप उन माओं को मुस्कुराते हुए घर जाते देखते हैं दौाइं देते हुए घर जाते देखते हैं तो आपका जो सुकून है वो हर दिक्कत को, हर परिशानी को अवर्कम कर लेता है हम आप लोगों पर बहुत फखर महसूस करते हैं मैं खुद एक NGO चलाता हूँ, मुझे मालूम है मैं तो खर खुद सपोर्ट करता हूँ, मैं तो पैसा नहीं लेता साइट कभी जिन्दगी में आप लोगों के पास आऊँ और जरूर सपोर्ट कीजेगा हमको, मैं तो खुद अपनी तरह से करता हूँ लेकिन आप लोगों फखर इसलिए महसूस होता है कि सुकून मिलता है, बहुत खुशी होती है तो इस सुकून को बढ़ाएए, आप भी अपनी जिन्दगी में शामिल कीजेए इनका नंबर आगे दिया होगा, आप इनको जाके आपकी वेबसाइट है जहाँ विजिट किया जा सकता है फेस्बुक पे भी हम मौझूद हैं और www.childlifefoundation.org पे आप जाएं और www.childlifefoundation.org पे जाके जकात की डोनेशन हो, चाहे आपको जो काम देखना हो, वो सारा कुछ आपको इस साइट पे मिल सकता है मैं तो ये एड़ करूँगी साहिट साब के जितने भी मुखयर हजरात हैं या वो लोग जो देखना चाहते हैं कि एक्चुली किस तरह से काम हो रहा है आपको पांच हैं, अपर सिंध में चार हैं, एक क्वेटा में हैं आएं कहीं भी, आकर देखें किस तरह से काम हो रहा है किस तरह से प्रॉसेस और सिस्टम्स फॉलो हो रहा है 24-7 free of cost services दी जा रही है जिसमें बिल्कुल free medication है इसके इलावा, world class treatment, quality treatment, ISO certified है Accreditation Canada ने 85% rank किया emergency system जो हम फॉलो करें माशाळा, माशाळा, माशाळा तो state of the art है इस अपकुश जितने standards, जो clinical protocols है अगर हम उनकी बात करें अच्छा अभी जो COVID का सिसला था उसमें क्या हुआ है उसमें जो पूरी दुनिया में standards follow है चाहे वो personal protective equipment उसमें सबसे एहम चीज थी कि जो आप अपने लोग है जो health care providers हैं उनको भी बचाएंगे लेकिन चुँके अलहमदलिल्ला पाकिस्तान में फिर भी बेहतर सूरतिहाल रही और बच्चों में ये चीज बहुत कम देखने में आई तो इसलिए लेकिन चुँके बच्चे आते हैं वालदین के साथ तो जो हमारे health care providers थे उनको तमाम personal protective equipment जो हमें पता भी नहीं चला लेकिन एक बात बड़ी मैं जब भी इस किसम की कोई pandemic आता है या कोई आफ़त आती है तो हमेशा मुझे एक बाल याद आते है बाल ने कहा था खास है तरकीब में कौम रसूल हाश में ये एक बड़ा different मैप को सच बताओं हमारे मुल्क में बड़े सारे मसाइल है लेकिन फिर आप जैसे लोग इमर्ज करते हैं और इमर्ज करने के बाद बच्चों को बचाते हैं हमें पता है आपको तो बहुत बड़ा सेटप है मैं एक चूटा सा सेटप चलाता हूँ जहां हमने चाल्ड मोटालिटी जो है जो नेटल केर में होती है उसको 0% पर लेया है पहले वो 40% थी उस इस राके में 0% पर चाल्ड मोटालिटी होगी है तो कहने की बात ही है कि जब ये लोग काम करते हैं तो उनको support बी चाहिए होती है support कैसे चाहिए होती है आपकी support चाहिए है I know कि बड़ा मॉचकिल है बहुत मुचकर इस वक्त बहुत मुचकर लेग的话 मैं फिर भी आपसे request करता हूँ कि कोई नहीं करेगगा अगर यह लोग नहीं करेंगे तो कोई नहीं करेगा मैं आपकी बात को आगे बढ़ाऊंगे साहिर कि पाकिस्तान में इस वक्त नंबर वन प्रॉब्लम जो है या नंबर वन मॉर्टालिटी जो है वो चाइल्ल मॉर्टालिटी है अंडर फाइफ और हर साल 400,000 चिल्डर डाए अंडर दे अज़ फाइफ और इसमें से आधी यानि के 50% of the mortalities can be prevented if there is a world class emergency center तो अच्छा मदद कैसे कर सकते हैं लोग कैसे जा सकते हैं किस तरह से इमदाद कर सकते हैं मैं तो फिर यही कहूंगी कि आएं और देखें और उसके बाद खुद फैसला करें इसको अगर मैं आपको नंबर्स में बताऊं तो हजार रुपे से आप एक बच्चे की जिन्दगी को दुबारा चांस दे सकते हैं जीने का हूँ एक हजार रुपिया एक बच्चे की जिन्दगी को दुबारा जीने का चांस दे सकते हैं एक हजार रुपिया हमारी ایک कंपनी है अमूर उसकी तरफ से हम तीस हजार रुपिया का डुनेशन आपको एवरीमग देना चाहते हैं मैं मैं आपको बता रहा हूँ उसकी रीजन है बेकरज चांच सब के लिए है और हमारी मैने जब कंपनी फॉर्म की थी तो मैंने बुनियादी मेरी ये थी कि लोगों को फाइदा पहुंचे इससे तो हम आपको दे रहे हैं ये आप मिकभा लिजे अभी यहां लोग भी हैं आपका नमबर हम ले ले लेंगे और आपके ताउन में डिरिक डिपॉलिट हो जाएगा बहुत शुक्री है एवरी सिंगल मांथ तो लेट सी इसी तरह से आप भी करें आगे आएं वो लोग जो दे सकते हैं मैं उन्हें हर्किस नहीं कहा रहा है जिनके पास नहीं है वो दौाइं जरूर दे सकते हैं हाथ उठाके इन दोनों के लिए दौाइं करें लोगों के लिए दौाइं करें चाइल लाइफ फाउनेशन के लिए दौाइं करें लेकिन वो लोग जो दे सकते हैं Please आगे बड़े होड़े हैं, please आगे बड़े होड़े हैं, because आप किसी, मैं एक बेटी का बाप हूँ, आप यकीन मानिये, मैंने जब उसे पहली मरतबा गोद में लिया था, तो वो इतनी सी थी, literally इतनी सी थी, वो प्री मचور थी, साड़े साथ महीनी की थी प्रीमिचूर थी और बिलकुल छोटी सी थी और जब मैं उसे गोद में लिया था तो मुझे ऐसा लगा था जिसे पूरी दुनिया सिमट कर मेरे हाथों में आ गई है पूरी दुनिया और आज भी जब वो मुस्कुराती है तो मज़ लगता मेरे जिन्दी में तमाम मसाईल खातम हो गए बच्चे सब के सांजी होते है माय सब के सांजी होते है रिष्टे सब के सांजी होते है वो लोग जो आगे बढ़के मदद करना चाते हently उनकी मदद करें इनकी फेसबुख पेज पर जाए येस, साहिर, इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि जो बाते हमने किये वो हम सिक कराची की बच्चों के लिए नहीं कह रहे हैं सिंद और बल्योचिस्तान में जितने हमारे 34 हस्पताल जहां हम टेली मेडिसन सेंटर के साथ मौझूद है तेली मेडिसन का मतलब है अब टंडो आला यार का बच्चा वो अगर उसको जटके पढ़ना है या वो बीमार है वो उस एमर्जेंसी में कराची तो नहीं आएगा हूँ चलके जब तक तो उसकी हालत और मजीद तश्विश नहीं होगी रात के वक्ते बात करता है इस वक्त चौटिस हस्पतालों में हम ये काम पूरे पाकिस्तान में चाहे वो अब बलचस्तान में जो नौशकी है डेरा मुराद जमाली है हब है इसके इलावा सिन में जो टंडो आला यार है घोटकी है खैरपूर है सेवन है तो मिठी अट्विश दार है पशीन है तो इन सारी जगाओं पे जहां पर ये सहूलत उस स्टेंडर्ट की शायद ना हो लेकिन उस बच्चे को एक मश्वरे की ज़रूँ था तो वो मश्वरा हम टेली मेडिसन सैटिलाइट सेंटर के रहे हैं बच्चों में ज्यादा अमबात की वज़े क्या होती है देखें बहुत बड पाकिस्तान में डी हाड्रेशन से बच्चे मर रहे हैं आज भी पाकिस्तान में नमूनिया से बच्चे मर रहे हैं यह रोग लिगा हम करोना करोना करते हैं करोना की वज़े से तो जाहरे जो कुछ होना है वो तो हुआ है लेकिन करोना के अलावा बहुत सारी बीमारिया चार चार लाख बच्चे हर साल पाकिस्तान में इसकर श्रकार होते हैं इसमें बीहड्रेशन आ जाती है और बहुता और चीज़। चार लाक बच्चे मर जाते हैं पाकिस्तान में, बिफोर दे आज гор्ब 5, पास साल से पहले, अक बेक लेते हैं, बेक की बाद़ करेंए यानू एक common, मैं डॉक्टर की बात नी कर रहा हूं एक आम आदमी जो आखें चुडा ले उस बच्चे को जिसको ट्रीटमेंट की जरूवत है और वो बहुत बेसिक मीर है एक बच्चा जो के नमूनिया का है वो ऑक्सीजन और एक 35 रॉपय के इंजेक्शन से बच सकता है जो डायरी है जिसको डीहडेशन हो सकता है वो एक आईवी फ्लिट ड्रिप जो लगती है मला आपके कहने का मकसद यह है कि 50 रॉप बीमारी जो काबले इलाज है काबले इलाज है वो प्रिवेंटिबल है जो प्रिवेंटिबल डैथ है जिसने एक इंसान की जान बचाई उसमें पूरी इंसानियत के लिए साहे जब हमने शुरू किया था जिस हॉस्पिटल से हमने शुरू किया था वहाँ पे जो चाइल्ड मॉर्टालिटी रेट था उसवाग को 14 परसंट था आज इस मुल्टिप्लाइड पूर ताइमस एक रिमेंस बिट्वेंट नाइटी सेमन तो 98 परसंट एवरी मंथ एवरी मंथ और यह उन बच्छों का बता रही है जो इंतहाई तश्वीशनाक हालत में आते हैं किस किसम के लोगों को आप देखते हैं अक्सर जो लोगाते वो नौन अफोर्डिंग होते हैं उनके पास पैसा नहीं होता पाकिस्तान की दो तहाई अबादी तो हाई गुर्बत की लकीर से भी नीचे होगी अब महां बता देजगा शायद इसलामअबाद और हमारे पॉलिटिशन जो हो सुन लें बहां बता देजगा इनको जरा डॉक्सा पर फोकस कर लें तो जाहरा है गरीब का इसलामगा गरीब का जो बच्चा है जो इनतहाई तश्वीशनाग और इनतहाई घृर्बत की वाज़त का जो बच्चा है वो सरकारी अस्वादाल में आएगा बड़े मज़े की आपने बात किया आपका जुमला बड़े कमाल है अर्दू बड़ी जबदस लैंग बज़े इनतहाई का और की के फरक से ना बहुत कुछ हो जाता है अपने का गरीब का बच्चा ही आएगा येस क्योंकि अमीर के बच्चे की वज़ा से गरीब का बच्चा अमर्जनसी के अंदर जाता है ये तो इनतहाई गरीब और इनतहाई बीमार बच्चा सरकारी हस्पताल में जब एक अमर्जनसी में आता है उसे कोई बहुत हाइफाई लाज की हरवक जरूरत नहीं बेसिक नीड ह उस बेसिक नीड को पूरा करने के लिए जो हमारी कॉंट्रिबूशन हो सकती है चाहे वो टेली मैडिसन के थरू हो चाहे वो एमर्जनसी रूम के थरू हो तो हमारा जो इस वक आप यूं कहले है रोड मैप है उसमें ये है कि जितने भी पाकिस्तान के पास और डिस्क्रिक ह हुलियाद तो मिल जाए जो एक नमूनिया का बच्चा अगर इंजेक्शन से जो के एक नॉर्मल एंटिबाइटिक 35-40 रुपई की आती है उससे बस सकता है ये पॉड़कास्ट पर करना चाहिए इदर इदर टीवी पर नहीं करना चाहिए मैं आपको सच बता रहा हूँ क्य जमलों पर मुझे बहुत सार जमले आ रहे हैं फिर उन गार मुल्की दौरों का क्या होगा उन तोफ़ों का क्या होगा उन गड़ियों का क्या होगा उन महलों का क्या होगा उन इमलाक का क्या होगा जो ये परसे से खरीदते हैं सबसे ज़्यादा खुशी आपको किस वक्त ह जब वो एक बीटी या बीटा आपको लाके देता है रिकता है इसकी तबएत खराब है और जब आप उसे के बताते हैं कि इसकी तबएत ठीक हो गई तो कैसा लगता है साहिर मैं अपना परसनल एक्सपिरिंस शेयर करोंगी हर माबाप जो अपने बच्छे को ले के आते हैं हम अपने क्लिनिकल लैंग्विज में उनसे एक हजार एक बाते कर सकते हैं कि आपके बच्छे को ये बिमारी है ये होगा ये होगा लेकिन वो हमसे सिर्फ एक जुम्ला ये धन देट एक्स्प्रेशन और जब घर जाते हैं अपने बच्छे को शिहतियाब हुआवले के तो वो जो दौाइं देते हुए जाते हैं हमारा तो चाइड लाइफ फांडेशन में ये बिलीव है कि चाइड लाइफ फांडेशन अगर आज सर्वाइफ कर रही है या ग् रेक्राइन शो करते थे और मेरी ज़न्देगे का यादिगार तरीम शोग था जो हम भूने किया था माविया को जिगर की ट्रांसप्लांट की जरूती थी है। मैंसे हिंदुस्तान लेके गए गये ट्रांसप्लांट करवाने हैं उन्होंने हमारी मदद की, कुछ और लोग थे जो आगे आए, उन्होंने मदद की, लेकिन सबसे बड़ी बात यह थी कि जिस वक्त मैं उसे रुखसद कर रहा था ना, एरपोर्ट के लिए, तो किसी को यकीन नहीं था सिवाए मेरे, कि ये बच्चा वापस आएगा, लोगोंन अच्छी जिन्दी गुजारता है, तो जो खुशी मैंने उसकी माँ के चेहरे पे देखी थी, उसके बाप के चेहरे पे देखी थी, वो मुझसे आज तक नहीं भूलती, नहीं, और मैं खास तोर पे हमज़ा शहबाज का शुकर गुजार हूँ, बिकर वो हमज़ा तुमारी कॉल थी, वो आपकी कॉल थी, जिसने ये होसला दिया था, मैं सर पकड़ के बैठा था, और मुझे समझ में नहीं आ रहा था, मैं कहा जाऊँ, शो खत्म हो चुका था, पांच लाक रुपे हमारे पास, साड़े पांच लाक जमा हुए थे, आपने मुझे कॉल की थी और सफ माविया सही हो के आया, मैं कभी नहीं भूल सकता, मुझे प्लिटिकल कोई अफिलेशन का नहीं पता, लेकर मुझे पता है, मैं जिस हमझा को जानता हूँ, उसने एक ऐसे माबाप की मदद की थी, जिनको लोगों ने इंकार कर गया था, तो हमझा श्रवाज, I love you for that, I love you for that, thank you, ये बहुत ब़ी बात थी, बहुत बड़ी बात थी, I want to say thank you to you, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत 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 शुक्रिया, चारिलाफ फामड़िशन को मदद कीजे, नके Facebook पे जाएए, नके YouTube पे जाएए, और of course, नके Instagram पे जाएए, मदद करें, म आप Свकरेन आप से मिलते हैं Bombay के नूसे जुने की किये सौबत है आश마 से नूर की परसाथ है या नूर या नूर या नूर 11 शनम अलेक्म क्या हाल चाल हैं आपके ठेक थाक हैं और लोگ मैं आप सबसे पहले तो रमजान मुबार्क हमारी तमाम और गैनिक फैमिली को और आपके इतने अच्छे फीडबाक, इतने अच्छे रिस्पांस, इतने अच्छे रिव्यूस को देखते हुए आज हम आपके लिए एक नई प्रॉडक्ट लेकर आए हैं, आज हम एक नई पॉश पिंक यह तिंट है लिप और चीक स्टेइन इस आज कल जो है यह गर्मिया है मेक अब जो है लोग नहीं करते ज्यादा जियादा हैवी मेक अब नहीं करते लोगों को यह होता है कि लोग नेच्छल सज अब डियूटी आपकी इसकिन पर आए आपकी इसकिन ग्लो करें तो यह best है अगर आप सिर्फ इसको आपने यूस करना है आपको इसको शेक करकर इसको आपने two to three drops आपने इस तरीके से अपने चीक पर apply करना है और apply करने के बाद आप इसको blend करें किसी भी blender से या फिर आप इसको जो है वो अपने finger से भी blend कर सकते हैं इसका result मैं अभी आपको दिखाती हैं और इसी तरीके से आपने अपने lips पर इसको apply करना है और lips पर भी इसको apply करकर आपने इसको जो है वो blend करना है बिल्कुल natural look देगा आपको किसी किसम के make-up की कोई जरूरत नहीं है और वैसे भी आजकल जो है वो रमजान है ज्यादा है भी make-up लोग नहीं कर रह करना है और blend करने के बाद आप यह देखें इसका जो result आ रहा है यह बिल्कुल natural लगेगा आपके चीप बिल्कुल natural pink लगेंगे आपके lips बिल्कुल natural pink लगेंगे और यह आप अभी order कर सकते है phone number आपकी screen पर आ रहा है यह posh pink के नाम से आप अभी order करें organic care का cheek and lip stain posh pink के नाम स आपकी screen पर आ रहा है अभी phone उठाएं अभी order करें और I hope बलकि I hope नहीं यकीनन यकीनन I'm sure यह आपको बहुत पसंद आएगा और next product जो हम अपनी launch करने जा रहे हैं आज ही के दिन first of Ramadan को वो है हमारा glow drops glow drops age rewind के नाम से यह organic care का vitamin C serum है vitamin C serum है यह आप देख सकते हैं यह orange color का है इ इसकी fragrance भी जो है वो आपको आपको इसकी fragrance जो है इसकी बहुत ही refreshing सी है इसकी smell और यह vitamin C serum है और इसका नाम है glow drops यह आपकी skin को instant glow देता है और यह age rewind के नाम से है क्यूंकि आपके anti-aging और anti-wrinkle के तोर पे भी आपकी skin पर काम करता है वो तमाम लोग जिनके skin पर wrinkles हो गए हैं anti-aging का पूरा एक यह बकाइद एक treatment है anti-aging का आपकी skin पर instant glow लेकर आता है आप इसको use करें और यूज करने के बाद आप इसको tap करें फेस पर अपने हलकालका सा और आप खुद देखेगा कितना instantly आपकी skin जो है वो glow करना है start हो जाती है anti-aging है anti-wrinkle है और आपकी skin पर जो blemishes वगारा है उसको भी यह control करता है skin सगी हो गई है अगर तो आपकी skin को tighten करने में भी आपको help करता है अब भी order करें phone number आपकी screen पर आ रहे glow drops के नाम से age rewind glow drops organic care का vitamin c serum the next product is organic care का fat smasher fat smasher रमजान आ चुके हैं हम तमाम लोग रोजे रख रहे होते हैं और हमारे हाथ में होता है कि हम diet को भी control कर सकें तो अगर आप उसके साथ-साथ fat smasher का use करते हैं तो आपको result quick मिलते है कोई result आपको मिलते हैं और आपके ना सिर्फ weighing skill पर आपका weight कम होता है बलके आपके inches भी कम होते हैं इसलिए benefits के मजीद भी ज्यादा है जैसे आपको cholesterol की शिकायत रहती है फाल तो fats रहता है आपका पेट खुला हुआ हो और बहुत लोग ऐसे होते हैं कि कभी कपड़े loser होते हैं तो और सुबह के टेम पर जब उठते हैं तो उस चेरे पर swelling सी मैसूस होती है तो ये उनके लिए भी बहुत ज़्यादा बेतर है आप देखें रमजान में आपको एक benefit ये होगा कि आप हर चीज़ से परेज होंगे दूसरा ये है कि आप इफ़तारी के बाद और सहरी के टेम पर इस थरीके से आप इसकी डोजिज ले सकते हैं और इसमें ये है कि थोड़ा साथ आप अपने साथ ये है कि वॉक करें आप एक मिनिट में बासेट कदम हो आदे गृंटे की वॉक करें और फैटिश मेशर इस्तमाल करें इंशाला इसी रमजान में आप कई केजी कम क करेंगे इन चीज भी कम करेंगे फैट्स भी कम करेंगे और आप स्मार्ट नजर आएंगे आप अपने आप से एक प्रॉमिस करें आप अपने आप से प्रॉमिस करें फैट्स मेशर को यूज करें रमजान में आप हम तमाम लोग डाइट कंट्रोल बहुत एजी ली कर सकते ह नूर की परसात है यानूर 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 वेलकम बाक चुकर हमारे पर बक्त बिलकुल नहीं होता है और आपके पास भी नहीं है और गानिक केर के फैट समेशर की तो वन मंद का चैलेंज आप तमाम लोग लें और और गानिक केर का फैट समेशर इस रमजान में यूज़ करें और ना सिर्फ अपने वेट को कम करें बल और गानिक केर का फैट समेशर का चैलेंज लीज़िए वन मंद का अच्छ दे नेक्स प्रोड़क्ट इस माइ प्रोड़क्ट मेरी फेवरिट प्रोड़क्ट एक बात कहना चाहूंगी यह आपकी प्रोड़क्ट है और मुझे आपने यह गिफ्ट की थी तो मैंने अपने प प्रोड़क्ट का फैट समेशर करकर देखें यह और गानिक केर का 24 करड़ गोल्ड फैशल के इसकी यह पूरी रेंज यह 24 करड़ फैशल की आप सेलाउन जाते हैं और अभी रमजानों में हकिकतन किसी के पास इतना वक्त नहीं होता कि वो वक्त निकाल का सेलाउन जा सके औ अगर और गानिक केर का 24 करड़ गोल्ड फैशल किट आपके पास है तो आप घर पे बैठ कर 40 मिनिट के अंदर अपना फैशल खुद से कर सकती हैं और आपकी इसके ना सिर्फ पहल दी होगी आपकी इसकिन का टेक्स्टर बेतर होगा बैलकि आपकी इसकिन को यह ग्लो भी कर अगर जा सकते हैं जिसे फ्राइड ओफ होता है संडे अफ होता है साटेड़ का बीच में दिन मिलता है तो आप यह ले सकते हैं फेशल और यह एक पेशल 10-12 एक किट जर 10-12 पेशल आपको देती है अगर 5000 रुपे के हिसाब से भी लगाएं तो यह 60,000 रुपे हो जाते हैं जो आप सेफ करेंगे सेफ करेंगे अच्छली जी तो वही बाली बात कि आप अपने पैसे बचाएं और जहां पर पैसे बच सकें उसे जरूर बचाएं और ग्यानिक केर का अभी आप ऑडर करें 24 करें गोल फिशल और अभी आप अपने घर पे इसको रखें और पूरे क्यांडिक कर का प्रैटीनूगोंटव अगयान में वही बात बोलूएंगी कि प्रोटीन त्रीट्मेंट कराने के लिए भी हम लोग सारी होता ह्या बगशा करेंब्रे कि practically क्लीन आसे अपने द फिकक्रा न हुडें तो Burada आने करा सक्थ नहीं अबाज कि बाहर नहीं निकलना पड़ेगा घर से बलके घर में बैठ कर आप अपना प्रोटीन ट्रीटमेंट खुद से कर सकते हैं और ग्यानिक केर का हेर ओई है हेर ओई ना सिफ आपके बालों को गिरने से रोकता है बलके आपके बालों की रीग्रोथ भी करता है आप इसको पंदरा दिन यूज़ करें बी और इसमें यह है कि बालों की रीग्रोथ भी करती है बालों का वॉलियम भी बढ़ाती है बालों में दो मुह हो रहे हूं यह उसको भी ठीक करती है लेकिन इसका इसका इस्तमाल भी बहुत एज़ी है ऐसे ड्रॉप्स की शेकल में आपने लगाना है और इसे कम से कम एक और नाइट लगा कर रखें, आपको जिस पार्टिंग करनी है अपने बालों में और आपको इसको अपलाई करना है ड्रॉपर से और अगर आप चाहें तो एक घंटे के अंदर भी अपने बाल वाश कर सकते हैं और इसका रिजल्ट वैसे ही आएगा और अगर आप इसका ही इस किया होई थी किया तो यह जा रहा है अगर अगर आप इसको सेपरिट ऑडे कर सकते हैं इटो एपको सेपरिट भी मिल जाएगा लेकिन अगर आप इसको पूरा pack order करते हैं तो इसके results amazing हो जाते हैं, बहितरीन हो जाते हैं इसके results, so phone number screen पर आ रहा है, अभी phone उठाएं, अभी order करें, the next time है, the next project is organic care की night cream, organic care की night cream जिसको मैं कहती हूँ magical cream और अब तमाम लोग कहते हैं इसको magical cream क्योंके, क्योंकि ये magic की तरह क आपके skin के उपर, रात में आपके skin की healing बहुत अच्छी होती है, क्योंकि इसके जितने भी active ingredients होते हैं, वो आपके skin में अच्छे से absorb हो जाते हैं, जब आप से बहुत का face wash करते हैं, तो आपके skin, time हो गया, order करने के लिए सामने number है, तो please make sure करें, कि आप ये order कर दें, organic care आप आप से जुने की ये सौगात है, आस्मा से नूर की परसात है, या नूर, या नूर, या नूर अच्छा जी, इसलाम लेकूम, once again, welcome back, और ये वो segment है, जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बेकुछ ये मेरा segment है, ये आपका segment है, या मोर का segment है, जरह लगा दिएगा मोर पीछे, तो मुझे लगता है कि ये चुके company हमारी है, इसलिए, अच्छा इसके बाद लगेगा Thank you so much, अच्छा जी, तो let's say hello to Noreen, स्लाम लेकूम हिना, स्लाम लेकूम पैसल, स्लाम लेकूम एंड ऑक्सवा, स्लाम लेकूम, अच्छे जनाब, तो हम आज बहुत बड़े बड़े सर्प्राइसे हैं, सबसे पहले तो मैं वजीहा अश्रफ को कह रहा हूँ के बहुत मुबा Thank you so much, आपको बहुत मुबारक हो, रमजान की खुशियां बढ़ गई है, अच्छा लेकिन इसके साथ-साथ मैं आपको एक और बात बता रहा हूँ, मैंने आपसे कहा थाना कि हम कुछ नया करेंगे, कुछ ऐसा एक्साइटिंग करेंगे जो कमाल हो जाएगा, हमने इसी ओफ 30 bikes are there, हर रोज, every single day, मुझे बता देगा, अगर आपस वो है, अगर आपस के आप वो है, तो ठीक है, नहीं, तो कोई बात नहीं, 30 bikes देने जा रहे हैं, तो thank you so much, आप कॉल कर सकते हैं, अभी ही telephone number जो है, अमोर का सामने है, आपको कोई भी problem हो, आपके बालों का problem हो, आपके, instant glow का problem हो, या फिर आपका weight loss का problem हो, आप definitely, definitely, अमोर को call कर सकते हैं, consultants वहाँ है, 3500 की orders आप प्लेस करें, और हर दूसरे दिन हम announce करेंगे, के जी क्या है, आज बहुत exciting चीज़ है, अमोर ने अपने perfumes को भी launch किया है, तो वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले आप बाल जो गिर रहे हैं, वो बच जाएं गिरने से, तो ये जी बालों को गिरने से बचाता है, इसे अगर आप combination के साथ इस्तमाल करें, तो गंजपन का इलाज होता है, जैसे कि मैं आपको बताओं कि अगर आप इस शांपू को इस के साथ इस्तमाल करने, इस ओएल के और आपके बाल गिरना बंद हो जाएंगे, घने हो जाएंगे, चमकदार हो जाएंगे, लंबे हो जाएंगे, रापिड ग्रोथ होती है, वो लोग जो गंजपन का शिकार हैं, अक तो गंजपन के लिए मैं आपको गारेंटी कहाता हूं, पाकिस्तान में इसे बेटर याद रखे दोनों में एक ही बात है दोनों एक एक या ईंटी डैंडर्फ Anti-Fungal है और दूसरा बाला जो है वह वल्दॉमाइजिंगा आपको व्लीमाईजिंग बहुत देता है और आपके बालों को गिरने से रोप आ तो यह फूरा क पूरा च्रीय्ट्मेंट है डॉक्साइबा क्या कहती है आप बहुत अबदस और अगर आपको वैसे भी क्योंकि आप गर्मियां आ गई हैं और आप लोगों को ओली स्केल्प का प्रॉब्लम है और स्वैट बहुत जादा होता है तो उसके लिए वो ग्लू शैंपू बहुत आइडियल है लेक्से लोगों याद रовन प्रस खूआ ब्धस याद रहाल है याद रखिए पाकिसान में पहली मतभ़ा संब्लॉॉज यह तो इसके इसेफॉष यह कंज गुग यह पृस टीजे और मुझे बटाईय वार अपने धिया बोई जब्त और सबसे बड़ी बात है फॉरन सॉल वतर सके एक और चीज भी है यह एंटी एजिंग भी तो आप इसको जब लगाते हैं तो इसके बहुत सारे फवाइदे आपको यह बता दू कि इससे बेटर संब्लॉक जल पाकिस्तान में आपको नहीं मिल सकता चाहा है दुनिया में नही जब लगे हैं जब रहा मैं बॉट अब छाओओं खार्यूमीं अपज उसके बात शीच की सब जबना केंटैक दाशन इब सरह किर अभून गणा में आपमाघर कीरान है तो आपने अब परुछ अपने परिंडा। आठ और और मैं हास इस लिए रहा हूँ परकाज मैं फैसल को देख रहा हूँ खल मैंने फैसल से बना किया था यार मुझे आप सहरी मत करवाईगा लेकिन उनना फिर भी मुझे सहरी करवाईगे अधिने पराथे के बाद के पाद की फैसल है पकापका एक गोलक लेजए और वेट लूस करना शूरू कर दीजे आगे से हर जगह से आपका वेटलू सुझार अगर यह वात अगर आप मुझे बथा के यह कर रहे तो मैं वैसे आपको बता रहा हूँ, genuinely, सब और गानिक है, PCSI आपको प्रॉट चाट खाएं, उसके बाद खाना खाएं, सब कुछ कहा हैं, लेकिन उसके जरूरू खाएं, एक कैपसल, अफ़तार के बाद ले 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 या फिर सुबह सहरी में ले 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 त्रस्ट मी आपका वेट ऐ इसे गरेगा, और आप कमाल किसम के कपड़े जो आपने उतार करें दिया थे कि बाद एक उसको तो पहनी नहीं सकते, वो आप पहना शुरू कर देंगे, अच्छा साथ साथ मैं आपको यह बता हूँ, वेरी वेरी इंपोर्टन हमारी ये इंस्टन ग्लो क्रीम है, और इसके रिजल्ट इंस्टन ग्लो है, ये फॉरन आता है, और आप देखिएगा, कि ये किस तरह से काम करती है, ये आप ले लीजे से प्लाटनम गोल्ड कहते हैं, इस शदीद गर्मी के मौसम में, जहां आपको सन ब्लॉकी भी ज़रूरत है, जहां आपको इसी ज़रूरत है कि आप इस ब्लॉक देखिएगा, इस ब्लॉक प्रणा ना हो, उसमें आपको इंस्टन ग्लो बी चाहिए ब्राइटनेस भी चाहिए तो आप ये इस इस ब्लॉक निगा आपको फर्क पता चल जाएगा, आप देखिए लगाई आप ने दोनों पर लगा लिया है, आप देखिए इस ब्लॉक प्लाइटनम गोल्ड है, इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूं ये देखिए, इस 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 अमारा एजिप्शन गोल्ड है और ये सिरम वो है के रात को आप लगा लिजे रात को लगाने के बाद सुआ और ये पांच से चार कत्रे बहुत होते हैं, आपक आपको एक दो दोप दे रहा हूं, जिस वन दोप और इनको भी आपने देखा है, बने सिर्फ एक दिया है और ये आपको हमेशा यंग रखता है, एज रिवर्सिंग है, और ये इस अन्बलीबबबद बहुत बहुत एक्स्पंसिव होता है, लेकिन हमने ये उपर बोलने लगेगी, पंदरा दिन के अंदर बोलने लगेगी, जी रॉक साइब आपके skin जो है उसके पर एक बहुत नेच्रल सा glow आएगा और इसके अंदे क्योंकि मॉस्चिराइजेशन अफेक बहुत अच्छा है तो आपके फाइन लाइन्स भी रिडियूस होती है गिलाएन दागी, अवडरी लौरी तyy और इंच्रफ कोरे rabbits, लुकि प्सेन गाए, वहाँस्थ्याश जनख रातिए प्ले मुस्पार, प्ले रिडूकुत अभी अच्छा हुए सेरु को अच्छा रिएह थाजका पर शेशर्पैम अभाइश को कि दाख जादेší," इस पनाуса इसको सी सीरुम कहते हैं, इसके खुश्बू कमाल है, और साथ साथ जब आप वाइटमिन सी का इस्तमाल करते हैं, तो ये नैचरल कॉलिजन पुडियूस करता है, डॉक्साबा कही में घलतूं को मुझे करेट कर दीजेगा, नै बल्कुल ठीक है, नैचरल कॉलिजन इसके रिंकल आगे हैं, और वो साग करने लगे हैं, तो आप ये वाइटमिन सी सीरुम करें, इस बीटिफुल, इस वर्क्स लाइक मैजिक, दो आफ्ते के अंदर आपकी स्किन रिपेर होना शूरू हो जाती है, और आपको पता चलता है कि रिजल्स किस तरह साइएं, जी अ आपको अमोर के परफुम्स कियां, मैं वो ले किया होंगा और फिर आपको बताचले कि मैं क्या बात कर रहा हूंगा, कि तरह आपको दुनीया के बिहतरीन परफुम्स दियुँगा, अब दे दिये हैं लिएं ब्रेक के बाद आपको इसको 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 इ आपको बिलकुल सोचने की जरूरत नहीं आप ले सकते हैं और लेकिन याद रखिएगा इसका रिजल्ट कम कम इसकम तीन से चार वीक में आना शुरू होता है प्लीज दू नौट थिंक के ये दो मिनिट के अंदर काम करती है वकर हमको जूट नहीं बोलना चाहिए सची बात करने चाहिए साथ-साथ मैं आपको ये बता दूँ कि अगर आप 3500 का आज ओर्डर करते हैं तो हर रोज हम 30 बाइक्स only on TV1 पर 30 बाइक्स देने जा रहे हैं कल हम उसका इलान करेंगे कल पहला विनर कौन होगा जो हमारी बाइक लेता है लेकिन आपको 30 चाहिए 3500 का आपने पर्चेस करना है और आपको नाम हम ड्रॉ में डाल देंगे आज जो 12 प्रो फोन है वो बजी आश्रफ ने जीता है थैंक यू, congratulations और रावल पंडी में जीता है तो यह आप इस्तमाल कर सकते हैं साथ साथ हम यहां पर आते हैं जिसके कहते हैं baby pink अगर आपको baby pink skin चाहिए literally baby pink चाहिए तो और आपको जवान skin चाहिए, brightening skin चाहिए आपकी skin को कैसा लगा, आपकी skin को कैसा लगा, डॉक साहिबा, pink skin चाहिए तो आप यह इस्तमाल कर सकते हैं, again organic है इसके अंदर कोई ऐसी चीज नहीं जो आपके लिए harmful हो, फैसल, how do you like it? amazing, प्रेग्रेंस अच्छा है, alright, जी, it gives a lifting effect, alright, आप बताईए जी, baby skin plus smooth, all right, all right, all right, अच्छा जी, यह तो सारी products है, अगर आपको किसी भी चीज की जरूरत हो, scrub चाहिए या कुछ और चाहिए तो आप इनको कॉल कर सकते हैं, skin के लिए कॉल कर सकते हैं, weight loss के लिए कॉल कर सक है, और अगर आपको perfumes चाहिए तो उसके लिए कॉल कर सकते हैं, मैं जो perfumes इस्तमाल करता हूँ, मेरे दो बहुत favorite perfumes है, नाम में उनके ले देता हूँ, सबसे मेरा all time favorite है, वो Creed Aventus है, जो मैं इस्तमाल करता हूँ, और उसके बाद मैं इस्तमाल करता हूँ, फ्रेडरिक माली में compare कर सकें, मैं ये खुद notes जो है, इसके मैंने खुद design के इन तमाम perfumes के, आठ variants हम आपके सामने लाए हैं, और ये आठों के आठ variants different है, और मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये पहला variant है हमारा इश्क का, इश्क लगा दीजेगा, अगर हमारे पास यहाँ है, ये इश्क ह है, अब मैं सच बूछ रहा हूँ, कैसा बताएए, मतलब मैं, lasting बहुत है, lasting बहुत है, एट टू नाइन आवर्स के lasting होती है, ये कमाल है, आप इसको इसको इस्तमाल कीजेगा, कमाल है ये, ये इश्क है, ये आप ले सकते हैं, मैं आपको प्राइस नी बतारा है माला, लेकि है, अचा जी, दूसरा हमारा जो वेरियंट है, ये मेरा all time favorite है, इसे कहते हैं कहानी, दूसरा हमारा जो है, it's called कहानी, अचा और ये कहानी बड़ी कमाल है, ये यूनिसेक्स है, इसको दोनों इस्तमाल, मर्द ये खवातीन कोई भी इस्तमाल कर सकता है, and I guarantee you, इस से बेतर फ् कहानी, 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 नहीं, it's good, हसने की बात नहीं अगरा हमें, बहुत unique and different, this is the first time, like हमारे जो भी अब तक ब्रांड्स इसने भी लाँच के हैं, तो कहीं नहीं नहीं इसने वह ऐसी चीज़ के, but nobody liked USA's कहानी, इश्क, अभी आप सुनियेगा, deep, जो आपने first fragrance fesal को अच्छा लगा, तो मुझे ऐसा नहीं फील वा कि मैं United Arab Emirates की तरफ, उस उस एरा मैं है, मुझे नहीं पता कि इसकी क्या composition, देगे जी आप बस मंगवाई है, आप इश्क है, कहानी है, मैं उस उस continent वाले एरा में थी, जब वो मुस पहानी, जब मुस पहानी है, जब मुस पह लम्हे जो है, वुमन्स ट्रेग्रेंस है, और ये कमाल, ये खावातीन का है लम्हे, खावतीन को moments की बहुत कदर होती है, न अ मुंको भी होती है, यृट कि ज़ादा खावातीन को होती है, जब खावतीन लम्हे लिछ ऑनी चोड़ती ही न, मैं अपको सिर्न को ट्राय करें, Hey, Docs cœur, try this please. जिस्को try करें. lemhe Haijis का naam. जिसको try करें, and then you tell me कैसा है. Soothing! Thank you very much. Michael, झाल मैं यह चाहरी हूं कि हम feel करें किस ambiance में सुरत है? नहीं तरह तेकनिकल नाज्या है? Time is not means. यह बता है, नष्ण है मुझे एंग एक्म ऐसा लगा. Exactly तरह भी नियुक्षही हैं आपको दो पूस्य है वह चया अच्छा लगए अच्छा लगए कसा भर्रम кई लम्ह माद मेरा अच्छा आपको और मैं سाबस्क्राइड में दुगर बाद मेnd देँ अपको यह यह जी लीष्ट का मतलब होता है जिन्दगी लीष्ट कलने दो नहीं बते है ल कुई और जिन्दीगी किदर है और से बेहर बेर कोई नहीं जान सा कि पहन दया है लोग जाना है्स तरonst Blue लेखिल की आा सरीळी और पल्डोगी आ आप लेक्वी मुधर 걸 कोया है यह मेरा फेवरिट तरीन है, Zainu है. Zainu है के पैसे फिलोसफàiर का नाम है जिसको मैं फ폰 फॉलो करता हूँ। उसका नाम Zainu है, Zenu Mends Perfume है और यह मेरी और फैसल के मुश्टर का पसंद भी है आप इसको इस्तवाल कर के देगे ये वैसे तो विमन्स भी इसको लगा सकती हैं, लगा सकती हैं, कोई भी अपर खैद नहीं है, पर्फ्यूम तो कोई भी हो सकता है, बताइए मज़े सर कैसा है, ये जो आपके छोटा वो दिया था, उसके बाद फिर मुसलसल में, फिर उसके मैंने का यारब, अडिक्शन हो जो उनकी स्मेल आती थी ना, वोई है रवाज जो है वो उनकी का है, आप देखियेगा जी रवाज को चैक कर रहें, ये विमन्स पर्फिमाजी, बताइए मजी कैसी है, वो खटी मिठी वाली, ऐसी है, साहर रहता मूनी बनाते है, बदेशना बनाते है, नानी दादी वाली, जो खटी मीठी सी बाते बताती थी, ये बिलकुल वैसा टाच आया, कि ये हमारे जगा हमें बैठे है, बिलकुल एक खुछी बहुताई जबताश अगर जगाए है, हमारे जगा में पार्फियू की अपनी इडिंटिटिटी अच्छी, अब हमाते है, माजी की तरफ, माजी यह जो है अगान वो विमन्स पर्फियूम है विकास आइ थिंग उनको माजी से जुड़े रहना बहुत अच्छा लगता है और समहा वो जुड़ी रहती है और सम्हा वो जुड़ी रहती है माजी जो है यह इस्तमाल कीजे आप और माजी आपको कहीं माजी के अंदर ले जाएगा मैं आपको सच बता रहा हूँ माजी इस ब्यूटिफुल माजी इस जस्ट ब्यूटिफुल कैसा लगा आपको माजी आद आगया अच्छा जी कैसा लगा आपको मैं आपको एक बार बता हूँ परफ्यूम के मामले में आप मेरी चूजी और कभी कबार मुझे हर तरना का परफ्यूम नहीं अच्छा लगता कभी कभार मुझे इंसे हड़िक हो जाता लेकिन आपके जितनी परफ्यूम की रेंज है यह तमाम बहुत सूधिंग लगी मुझे और कहीं भी मुझे कोई ऐसा फ आपको सच बता रहा हूं यह मेरे दिल का परफ्यूम है विच इस कॉल सीन यह मर्द और खवातीन दोनों के लिए है आप इसे पहन लें आपको लगेगा कि आपने मुझे पहना हुआ हूआ है मतला मैं स्तमाल करता हूँ यह बिकुज दिस इस मी यह यह मैं हूँ यह परफ् 500 का है और याद रखेगा सीन इस एक्स्क्लूसिव मैं आपको लिख के देता हूँ एक ब्रैंड है दुनिया का बहुत बड़ा जो मैं पहनता हूँ जो मैं लगाता हूँ उसकी साड़े 800 डॉलर की बॉटल होती है और यह उससे बहतर परफ्यूम है मैं नाम नहीं लूगा इसकी लास्टिंग बहुत अच्छा और इसकी लास्टिंग आट से दस गंटे बहुत इतमनान के साथ है तो सीन में सब को सीन मर्द और अउरत कोई भी लगा सकता है यह चेक किज़ेगा यह फैसल इस उस दूज़ ना यह लगाया था और यह देख लीज़े यह देख लीज विद्र तो से सबस्स्राइब तो सीन मार्द दोनों के लिए है विलकर था यह जाओ रही नहीं जाओ तो तूसरी बात नहीं बता दूसें की पैकिंग जोह वह बड़ी लाजवाब है इस तरह से सीन आता है आपको यह इसी तरह से मिलेगा यह उसको देख सकते हैं यह आपक तेंक्यू जी एक चोटा सा ब्रेक एक कॉल अभी कर ले है गाड़ी का मामला है जिसने भी 35 का ओर्डर किया कल वो उसको एक एक मोटर बाइक मिल जाएगी एक चोटा सा ब्रेक जी आप से मिलते हैं ब्रेक के बाद नूर से जुने की ये सौबात है आसमा से नूर की परसात है यानू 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 जब आएंगे तो उनीक इंतिजार करेंगे और वो ही पढ़ेंगे अभी तो इसको बंद कर दीजेगा इसको बंद कर दीजेगा थैंक यू बई मच अच्छा आपा कैसी हैं आप अलहमदलिल्ह यह बताईये रमजान आपको रोजा लग रहा है जी लग रहा है और किसको लग किसी को लग रहा है रोजा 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 आपकों लगाै? फूसरा नहीं लगया नहीं लगता अज आप लोग खुद त्यार हुए हैं खासत पर दलकुमत हो कल मतलब ना किसी से मदद ले लीजेगा मैं रेक़्वर्च करना हूँ आप लोगों से हाः जोड़के दोनों से रेक़्वर्च करना मैं देखे, मैं आपनों का दोस्त हूँ, आपका भाई हूँ, अब यकीन माने मैं आपसे घलत ब्यानी नहीं करूँगा, तो इनको देने पैसे भाई को हम सुछा से एक चैनल से दूसरे चैनल धूप है जरा, लेकिन यह ज़ने हो रहे हैं लेकिन रोजा नहीं लग रहे हैं उपके रहा आपकी नहीं नाथ से चलेजिछ बिस्मिल्लाय हमारे रहे, कोई सडीका है आरजूका ना बंदगी में मेरी बंदगी है ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है किसी का एसान क्यों उठाएं किसी को हालात क्यों बताएं किसी का एसान क्यों उठाएं किसी को हालात क्यों बताएं तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे तुम्हारे दर से सही ला लगी है अता किया मुझे को दर्दे उल्फत कहां थी ये पुर्खता की किस्मत मैं इस करम के कहां था काबल हुजूर की बंदा परवरी है यही है खालिद असास रह्मत यही है खालिद बिना इजमत नभी का इर्फान जिन्दगी है नभी का इर्फान बंदगी है मैं इस करम के कहां था काबल हुजूर की बंदा परवरी है इसका एक फिर है अमल की मेरे असास क्या है बजूज निदामत के पास क्या है रहे सलामत तुम्हारी निस्बत मेरा तो एक आसरा वही है आप पढ़ते हैं न यार वो कमाल अल्ला ने आप कुछ आवाज दिये और मैं बातें से भी कहता हूं कि वैसे तो कुछ भी पढ़ लेंगे गाते बहुत अप्छा हैं सेंगर तु बहुत कमाल कहीं हैं लेकिन जब आप नात पढ़ते हैं, वो कमाल है, अभी इन्होंने, कल हमने चलाई थी वो, यार रह्मतुलिलारमी, और वो कमाल पढ़ी है, मुझफर बारसी सहब, कि वो अकर आपने देखा था, तो बड़ा खुबसूरत, माशा आला, माशा आला, आज भी माशा आला, बहुत अज़ बड़ा, शुक्त, सिभान आला, अज़ अच्छा, विसे कब से शुरू किया था वेजल, खुदी एक दिन, आपके फैमिली में कोई है ऐसा, मेरी फैमिली में कोई भी नहीं है, अबस अम्मी थोड़ी बहुत पढ़ती थी, तो उनको शौक था, मतलब शौक इसना से वह साथ है, या नूर, या नूर, या नूर किदा में मौला या सल्ली वा सल्सिम दाइमन आबादा अला हबीब का खेर, फल्की कुदी हीमी मुहम्मद सेद कोने लिए, वा साखले लिए, वा फरीके लिए, मिल अर्बिव वा मिल अजमी वो मुहम्मद फाख आलम बाद शाहे, इसो जा सर्वरे कौनन सुल्सान अरब शाहे अजां एक दिल जिबरील से कहने लगे शाहे, उमम तुम ने देखा है जहां बतलाओ तो कैसे है हम अर्ज की जिबरील ने शाहे रसूल मुहतर आपका कोई मुमासर ही नहीं रब की पसुम मुलाया सल्ली वसल्म दाइम अबाद अला हबीब का खेर खल्की कुल दे में दुरू दुरू पर सल्म पर यही कहना खुदा का है खुदा के बाबद जो है मरतबा सल्ली अना का है वही सरदार आलम है वही गम खार और इमत है वही तो हशर के मैदान में सबकी शफाएत है शफाएत के यह सबकी नजर उन पर लगी होगी या रभी बेल मुस्ताफा बल्ग महमा से जाना मगफिर लना मामा दाया या से अलकरमी मौला या सल्दी वा सल्लिम दाईमन माबदाना का भाता हुआ है आदाव का ऐधार लोब कंदेह करूशी तो जुष प्रया में । 횟-भात बहुआ कैसी है रुक्त हैं अभी कली मुलाका उतोरू आप तो रोज मुलाकात करेंगी इन्शाएडा मैंने सब से पोचा इस रोज़ा तो नही को नहीं लिग कैसे आइशा बहाता आज दो के कार के नहीं बाद मुझे कवरम पुने हम उर्दू कि चुरू के दौर Deaf चार रोस्य लगता है कि ग्रीट कभीने हिसा नहीं और अद्र है प्यास प्यास तो बिलकुल ने लगती है। लेकिन पता नहीं क्या बात है। आज मुझे लग रहा है। कुछ नहीं मतलब। असल में आप राच से जादा बीजी रहें, इस्तग्बाल रामजान भी आप कर रहे थे लाद बर आप बीजी रहें, पर सहरी में तो मेरे खाल में आपकी नीन भी पूरी नहीं होगी अरा हम जादा नहीं किया यह इंडिकेटर है इस बात का कि आज से सहरी सही कीजिएगा जी हाँ अच्छा मैं आप लेकीन मानिया मैंने सहरी तो बहुत अच्छी की थी अच्छा मैं कुछ एक, दो, तीन हफते से तो मतला मैं तो देख रहा हूँ ना सामने और सामनी पिक्चर है जी अच्छी के पीछे तरह काम है, रात के जागना, सब चीजे करना मेरे खाल में भाई, कैप्टन आफ शिप होना कोई असान काम नहीं है यह बड़ा मुश्किल काम होता है आपके सर पर इतने सारे लोगों के जमेदारी है और शिप भी जहाँ जगाँ जगाँ टेप लगी है उसको तो बहुत ही मुश्किल से समाला जाता है बट एनिवे, समाओ, हमारा शिप तूफानों का मुकाबला करता हूँ निकली जाता है इंशाओला, लेकिन आपकी मुलाकात, आपसे मुलाकात हुई है इतना सालों के बारा काफी साल वरी गाए, बहुत खूशी हो रही, बहुत खशी हो रही बहुत ही और अभए नाइस और आपको पढ़ाते तो आप माशाथावाला बहुत अचा है वह एता हमारा बहुत जआते होंगे या रह्मत लिल्कालमी मिंबर तेरा अर्श बरी या रह्मत लिल्कालमी या रह्मत लिल्कालमी आईने रह्मत बदन सांसे चरागे इल्म उ फन कुर्बे इलाही तेरा घर अल्फकर उ फखरी तेरा धन खुशबू तेरी जुए करम आँखे तेरी बाबे हरम नूरे अजल तेरी जबी या रह्मत लिल्कालमी तेरी खमोशी भी अजाँ नीदे भी तेरी रत जगे तेरी हयात पाक का हर लम्हा पेगंबर लगे खेर लबशर रुद्बा तेरा आवाज हक खुद्बा तेरा आफाक तेरे सामई या रह्मत लिल्कालमी कबजा तेरी परचाई का बीनाई पर इद्राक पर कद्मों की जुम्बिश खाक पर और आहटे अफलाक पर गर्दे सफर तारों की जौ। मरकब बुराक तेज रौ। साइस जिबरील अमी या रह्मत लिल्कालमी तू आफता बेगार भी तू पर्चमे यल गार भी इजजों वफा भी प्यार भी शेजोर भी सालार भी तेरी जिराफत हो जफर सिद्क व सफा तेरी सिपर तेग व तबर सबर व यकी या रह्मत लिल्कालमी फिर गुद्डियों को लाल दे जाँ पत्थरों में डाल दे हावी हो मुस तकबिल पे हम माजी सहम को हाल दे दावा है तेरी चाह का इस उम्मत गुम्राह का तेरे सिवा कोई नहीं या रह्मत लिल्कालमी या रह्मत लिल्कालमी आस्मा से नूर की परसात है या नूर या नूर या नूर आप सब लोगो ने मिल्कशेक पी आए आज मैं बना रहा हूँ लेकिन इससे पहले कि मैं मिल्कशेक की तरफ जाओ आपको इपको इपना नूर नूर प्रिम यह वो फुल्क्रीम मिल्क है ताट में यह और मोर्निंग्स रिली हैपी यह यह उस्टी ट्रीटेड है और अठाइस कॉलिटी टेस्स से होकर गुजरता है अठाइस कॉलिटी टेस्स जब भी आप तक पहुंचता है इसी वज़े से इससे बहतर मिल्क कोई और है नहीं तो आलपस रिली रिली गुड जो आप पैक देख रहे हैं यह इंताही हाईजियनिक है और यह स्तरह से पैक किया गया है ताके आपकी फैमिली को और आपके लवड वंस को दुनिया का बेहतरीन मिल सके आईए आज चलते हैं फैसल तुमने कभी बनाया है मों आए मों चलते हैं यह यह बनाया है का यह बनाया है तेक यह हमारे पास यह पास यह ब्लेंडर है और इसके अंदर मैंने यह पेले denkán Such 5 प्राइब मैंने प्रवा फ्री ख किले लिया और ये मैं व्राइब अन्दर डाल दिया है। बहुत से काम है। All Price क्रीम की में अश्छाश से आफास काम है। तो मैं चाहता हम केका सबसे क्रीम के पहले क्रीम के आगास करूँ। प्रीम मैंने अलपर्स की डाल दी है, बहुत जादर डालने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं इसका यह पूरा पैक यूज़ कर रहा हूं, और फिर उसके बाद हम अलपर्स मिल्क की तरफ चले जाएंगे, और आपको वह मिल्क भी मैं बताऊंगा कि कितना डालना है, तो हमने य छोड़ यह जी है, और आइस को मैंने इसके अंदर इस तरह से डाल दिया है, अब मैंने खोला है और ऐ्लपर्स के अंदर आड़ कर रहा हूं, आपके सामने यह चारों ग्लास यह रखे हुए हैं, और हम कोशिश करेंगे, एम यह चारों ग्लास बना सकें, मैंने कुछ औलप आपको पता है कि अल्पर्स पुल्कूरीन मिल्क है जो आपकी मॉर्निंग्स को बहुत अच्छा बना देता है बहुत पस्गवार बना देता है And we're almost dead. We're almost dead. Count on the dish. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. And we're done. And we're done. Achcha ji. Now we have just enough to do this here. You can see the thickness. It is really, really, really good. I'm going to pour it into glasses. You can see how rich it is, creamy it is. It's a fun. It's a lot of nutrition. It's a hygienic way to pack it. Allpers. And I'll tell you about allpers. Allpers, I'll tell you about allpers. These are the ones who are buffaloes and cows. They're special care to you. So you can get the best milk for the world. And you can see, you can check. You can check it in the morning or in the afternoon. And you'll know that allpers has been designed for you. How beautiful it is, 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 how beautiful it is. And cream comes out to the world's best cream and best milk. Thank you allpers. You should do something like it. To get started, you should do something with a yusuf, so you can drink it with a lot of fresh food. आपको हमारे तो एक बड़ा बशूर जोग है ना पठाने हम पठान होगा एक जोग है कि हमारे किसी भाई ने एक रेडियो प्रोग्राम में फून किया कि कहने कि क्या बात है जी कहले तो आप में ग्जान होगा उनको रोजा लग देखा है तो आप में वो बात की कि भाई मैं दे दू आप तो आप बता देदेता हूं अजान अजान अगरिब से पहले बाद में पीजेगा मैं साहिर यह चाहर है कि आपको अधाने मगरिब सुनवा दे बिल्कुल नहीं वैसे अभी जब मजीद किछन वाले सेग्मेंट्स होगे तब आपका क्या होगा आपको लग रहा है भी तो रोजा लग रहा है नहीं रोजा लग रहा है हाली लेकर आएंगे पराब रहा है पसंद आया है बहुत है अच्छा लग बिल्कुल अच्छा मैं को सच बता हूँ अलपस राधिंग हम हर घर में यूज होता है हम सब अलपस ही यूज करते हैं और इसकी क्रीम बहुत अच्छी है और मैं अपने जब भी दही बड़े बनाती नूर से जुने की ये सौगात है आसमा से नूर की परसाथ है या नूर या नूर या नूर कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो आपके दिल के बहुत करीब होती हैं और सच तो हमेशा ही बूलना चाहिए लेकिन कभी कभी ये होता है कि सच की जो शकल है वो बदल जाया करती है दोर मुख्तलिफ होते हैं और उन मुख्तलिफ अद्वार में इनसान बहुत सारे फेज़े से गुजरता है आज ये कैसी नजम आपके सामने पेश कर रहा हूं जिसमें चार अद्वार का जिकर है पहला दौर दादा का, दूसरा वालिद का, तीसरा अपना और चौथा आने वाली नसलों का अब खाहिश मेरी ये है कि जैसे मैं इसे पढ़ना चाहता हूँ मैं अल्लह ताला के करम से वैसा पढ़पा हूँ और आप तक वो बात वैसे पहुँच सके हम रेलवे कालोनी केंट में रहा करते थे और हमारी शामें और हमारी सुभे बड़ी मुख्तलिफ हुआ करते थे आपके सामने, ये मेरी अपनी कहानी है और आप यकीन मानिया, ये कहानी आपकी भी होगी, इसको सुनियेगा दुखसुक था एक सबका, अपना हुया वेगाना, एक वो भी था जमाना, एक ये भी है जमाना दादा हयात थे जब मट्टी का एक घर था, चोरों का कोई खटका, ना डाकूं का डर था सोते थी नीन गहरी, शामें भरी भरी थी, आबाद थी दुपहरी संतोष था दिलों में, माते फिपल नहीं था, दिल में कपट नहीं था, आँखों में चल नहीं था थे लोग भोले भाले, लेकिन थे प्यार वाले, दुनिया से कितनी जल्दी, सब हो गए रवाना दुख सुख था एक सब का, अपना होया भेगाना, एक वो भी था जमाना, एक ये भी है जमाना अबा का दौर आया, तालीम घर में आई, तालीम साथ अपने ताजा विचार लाई, आगे रिवायतों से बढ़ने का ध्यान आया, मट्टी का घर हटातो पक्का मकान आया, दफ्तर की नौकरी थी, तन्खा का सहारा, मालिक पे था भरुसा, हो जाता था कुजारा पैसा अगरचे कम था, फिर भी न कोई खम था, कैसा भरा पुरा था, अपना गरीब खाना, एक वो भी था जमाना, एक ये भी है जमाना अब मेरा दौर है ये, कोई नहीं किसी का, हर आदमी अकेला, हर चेहरा अजनबी सा, आसून मुस्कुराहट, जीवन कहा लहसा, अपनी खबर नहीं है, माया कजा लहसा, पैसा है मरतबा है, इज़त वकार भी है, नौकर है और चाकर, बंगला है कार भी है, जर पास है, जमी है, लेकिन सुकू नहीं है, पाने के वास्ते कुछ, क्या क्या पड़ा गवाना, एक वो भी था जमाना, एक ये भी है जमाना ए आने वाली नसलो, ए आने वाले लोगो, भोगा है हमने जो कुछ, वो तुम कभी न भोगो, जो दुख था साथ अपने, तुम से करीब ना हो, पीड़ा जो हमने जहेली, तुम को नसीब ना हो, जिस तरह भीड में हम, जिन्दा रहे अकेले, ये जिन्दिगी की महफिल, तुम से न कोई ले ले, तुम जिस तरफ से गुजरो, मेला हो रोशनी का, रास आए तुम को मौसम, एक्कीसवी सदी का, आनन्द हो दिलों में, जीवन लगे सुहाना, एक वो भी था जमाना, एक ये भी है जमाना, दादा हयात थे जब मट्टी का एक घर था, चोरों का कोई खटका, ना डाखुआ कड़ था, अब्बा का दौर आया, तालीम घर में आई, तालीम साथ अपने ताजा विचार लाई, आगे रिवायतों से बढ़ने का ध्याना आया, मट्टी का घर हटा दो, पक्का मकाना आया, अब मेरा दोर है ये, कोई नहीं किसी का, हर आदमी अकेला, हर चेहरा अजनबी सा, आसू न मुस्कुराहट, जीमन का हाल ऐसा, अपनी खबर नहीं है, माया कजाल ऐसा, ऐ आने वाली नसलो, ऐ आने वाले लोगो, भोगा है हम न जो कुछ, वो तुम कभी न भोगो, जिस तरह भीड में हम, जिन्दा रहे अकेले, ये जिन्दिगी की महफिल, तुमसे न कोई ले ले, तुम जिस तरफ से गुजरो, मिला हो रोशनी का, रासा आए तुमकु मौसम, 21 सदी का, आए तुमकु मौसम, 21 सदी का, वोगा हो राइट जी कर्शी के सेग्मेंट है, मेरे साथ अंग्रेज मेरे मतलब है नौरीन है, कैसी है नौरीन ठीक हो तुम? तुमकु ठीक, असलाम लेकल, आए असलाम लेकल, आपको रोशन मुबारक हो, आपको यह मुबारक हो, और आज हम कर्शी के सेग्मेंट कर रहे हैं, याद रखिए, कर्शी जो है, वो बड़ा कमाल चीज है, आपको मालू है कर्शी जामेट शीरी पाकिसान का नंबर वन शर्वत है, यह सिर्फ सौ फीसद खालिस अरक्याद से मिलकर बनता है, इसमें पानी का एक कत्रा भी शामिल नहीं किया जाता, दूसरी बात यह है कि इस याद शीरी पीना कुलाता है, असर्थ से बात कальной 수가 इस असर्थ सब्सक्राइब कर लो एक मिनुट जी हम आया है जामे शीरी पीहा नहीं बनाइज नहीं आज बनाना भी सीख लो फैसल नहीं है पीना कुलाडा को भी बना है हाँ हमयरा भी अटलना वह बना अ क्vollू को नहीं पर हो दो मुछे लौ आप जामेश्यी त अगेर तो बने गया नहीं अदिए तो बनेगा नहीं से घुटानट मेर्च तो यह एप गया जाएगा। आप है ना बताती है ना? नहीं नहीं दो रहा है यह पाइनापल इसमें चुंक्स चले गए यह पूरा वन तेन है ठीक है अच्छा पाइनापल चंक्स चले गए इसके बाद इसमें जाएगा यह जूस दोनों जूसे दाएगा? यह जी, दोनों जूसे, 2 glass दो ग्लास पाइनापल जूस के भी हमने डालें इसके दे पाइनापल चंक्स जो थे, वो भी हमने डालें थेंक्यो जी अच्छा अब इसमें जाएगा खोकुनित पाइवडर सारा डाले है? हाँ सारी यह जालदे है अल्मूस्त 3 तेबल स्पून भी अच्छा निए कुछं के बालें यह 1-2 तेबल तुर सी ओर बड़ी बने एगा अपने परेल यह नी दालना किया यह टरा इसे आपर सिदालागी तो यह चार ग्लास अंफ़कर पूरा होगा हो जायगा एपका हो जायगा नहीं हो ज़्या जी निकाल अचेजिए अब मैं क्या करोंगी सबसे पहले इसको मैं थूरा सपर्जेंटेशन के लिए यह उट्टार लगता इस तरह से लोग करते हैं यह बड़ा कमाल है यह कबी नहीं है करना आपको जामे शीरी ने सिखा दिया एक्जाना कैसे है तो पान्च रुपर निया ना? पान्च रुपर ना? तरह ना? ना? आप देती भी ने यह पान्च रुपर ना? आप बड़ी मतलब, पता है मजब, आप खुदा ना करें, आपको इस दिम्में कोई लग जाए फिर तो बस, इनके पास एक में शो में गया था, चाय तक नहीं मिली थी मजब, चाय भी बिल्कुल इंड पे मिली थी, मैं और करी थी, येस, ये वर, येस, ये वर, येस, ये वर इसको कैसे कुछ को खों भी, झाली, एक मैं हूना आपकी लिए, आलला आरहम करे, खुल गए, में डाल दो? या जाले, पिणू जी, थांक यू जी, बहुत बहुत शुक्रीया, ये जी, सब में आने, मैंने आप से क्या कहा, मैं हूना हूना हाँ, तो बस, शोर दे आप बिल सरकियात से मिलके बना होता है, इसके अंदर कोई भी ऐसी चीज नहीं है, पानी का एक कत्रा भी शामिल नहीं होता है, जामिशीरी पाकिसान का नंबर वन शर्वत है, और आज आपके लिए हम जामिशीरी पीना खुलाड़ा लेके आए हैं, और यह हमारी मिशिलन स्टार शेफ जो हैं, वो यह बना रही हैं, और आइम शूर असद से इनके दिल के हालाथ पूछते हैं, असद बताओ, कैसा लग रहा है, असर बहुत अच्छा लग रहा है, आप आजमाश में दालने हैं, तमाम वीवर्स किस टाइम है, नहीं जी, एक चोड़ा दाब ब्रेक है, आप से जूर ऐसा कोई इंतिजाम हो जाए सलाम के लिए हाजर गुलाम हो जाए मैं सिर्फ देख लो एक बार सुबह तैबा को नजर से जूम लो एक बार सब्स गुंबद को बला से फिर मेरी दुनिया में शाम हो जाए सलाम के लिए हाजर गुलाम हो जाए चोटा सब ब्रेक है फिल तेम ब्रेक के बार नूर से जुने कि ये सौबात है आसमा से नूर की परसात है या नूर, या नूर, या नूर असूब हु बदा मिन ताला आती ही वाल लेल दजा मिन वाफराती ही आ नूर, या नूर, या नूर, या नूर, वाफराती ही चेहरे से तेरे और शब की रानक जुल्फों से आलाहू, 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 आलाहू शजरूना ताकल हजरू शक्कल कामरू बे इशारती ही उंगली के इशारे पेड़ चले एजाज से पथर बोल उठे और चाद हुआ है दो तुकडे अंगुष्ट के इक इशारे से अंगला हुआ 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 अंगला हुआ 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 श्लिलाह ले गाज क्या बात है हस्ञान में फुर्शीदि हम मौझूद है मौलानचारयादावड ने भी हमें जॉइन किया असलाम लेकूम आपा तो हैं और अगश माइक गलाए और अगर यह जाहती हो जाएगी आपके पास है माइक है ठीक है तो हसान, क्या होगा आज? हसान के पास माइक जो है उसको खुलती है श्लीख अलेक यारसूल लाह वसलम अलेक यारसूल लाह वसलम अलेक यार अभीब लाह काशिये दुवा मेरी मौजजे में डल जाए काशिये दुवा मेरी मौजजे में डल जाए मौजजे में डल जाए सामने मदीना हो और दो निकल जाए सामने मदीना हो और दो निकल जाए काशिये दुवा मेरी हम गुनाह गारों पर आप जो करों कर दे हम गुनाह गारों की जिन्दगी बदल जाए काशिये दुवा मेरी मौजजे में डल जाए हसान कैसे रहे आप ठीक ठाक रहे माइक ओमाक माइक आपसे मुलाकात रमजण में इसी किसम के शोर्स में होतीए वैसे तो मुलाकात हो नहीं पाती हाँ बिलकुल नहीं प्रदों इसमें बहुता अच्छी मुलाकात हमेशा हमेशा, इसमें कोई शरक नहीं और आपके गालिदे हर उन से तो तो क्या भात कि गाल वजय का महा हिए जहाँ हम बात करें तहें ठाओ कि किर नहीं 축 Okay हम बात करें ते इसे एफ आपने घर में किसी को भी शॉक नहीं ता और हो जो कोई नात पढ़नी चाहिए. मैं लगा हमाभा आप वो खेल्क में ऐसी निकल जाती था? आहा है जाहिए जाहिर बच्चों में आया एक बच्चों में तो है एक बच्चे में माशाल्ला को वेजिन बच्चों में खास बात ही जब मैं कुछ गाना ये का कुछ करता हूं दोनों बोल देनी बाबा स्टॉप बाबा स्टॉप क्यों हुआ जाए पता है नहीं छोटी वाले बूपे हाल रख देती है मेरी बाबा बस सब के हला देगी जैसे करते हैं यह जाए कि आप फ्रहता है कही ना कहीं से माशाला आख देगी यह तमाम मर्द हैं जो बैठे वे एक बात कर रहें और हम सब की सोर्स भी एक ही जगह है मतलब अपने अपने हिसाब देग आप यह मुछ नहीं कहते हैं आप यह एसी बात हैं आप हमें माफ कर दीजएगा, ऐसी कोई बात नहीं है, हम यकीन जानिये, हम बिलकुल ऐसे लोग नहीं ही, नहीं नहीं बिलकुल लेकिन हमारे एक्सपिरिंसे जो हो तक रही है, आई तिंक शादी शुदा मुर्दों के एक ही जैसे होते हैं, है ना? सभी बात है, लेकिन जैसे नाद खाने के हमारे से आप कहा रहे हैं, कि किसी ने किसी बच्चे में अल्ला ताला देता जरूर है, तो और ये विरासत जैसे हसान को मिली है, अपने वालिद की विरासत, तो ये विरासत जो है ना, ये बड़ी एहमियत रखती है, अच्छा मैं आ ब्रेक के बाद, नूसे जुने की ये सौगत है, आस्मा से नूर की परसात है, या नूर, या नूर, या नूर. जी, once again, welcome back, और आपको पता है कि हमारी चांस्मिशन जो है, बजारी सारी आज पहला दिन है, तो बहुत सारे नेगल्स हमको नजर आते हैं, लेकिन, इंशालला, ये बहुत जल्द हम लोग इस पर कावो पालेंगे, शेर अदाल साब यहां तश्रीफ रखते हैं, आप से मैं मैंने कल एक सवाल किया था, आज भी एक सवाल कर रहा हूँ, और बड़ा important question है, मुझे बताईएगा, आज आपको लगता है कि कल से में और आज के अंदर पाकिस्तान में कोई तबदीली आई है, क्या हुआ, मतलब मैं इसमें कुल क्या, ऐसे सवाल तो मैंने, एक तबदीली तरीन होगा, तो इसलिए अपने एमानों की हिफाज़त परो, अब एमान के अंदर सबसे एहम चीज़ अखलाक है, अगर आपका अखलाक अच्छा है, तो आपका एमान भी अच्छा है, अगर आपका अखलाक अच्छा नहीं, तो आपका एमान भी अच्छा नहीं, मेरे का जनादा है जो बहुत नमादी परेजगार और बड़ी ही सद्का खेरा तो पता नहीं क्या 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 करती थी तो पीछे दे किसी ने का या रसूला लेकिन अखलाक की अच्छी नहीं थी फरमाए ये जहन्नम में पिर एक और खातून का जनादा गुद्रा मेरे आखा को बता हो सकता है बिलपisol हो सकता है शर्ट एमाँ जहर है इमाँ के साथ आथ है आप अकल falling महंगाई के बारे बात करे थे आज रमजान और आप शौपिंख को भी करती होंगी जहरा लेती होंगी बादार से चीजかった होंगी घर के लीए सामान लेती होंगी पिछले रमजान से इस रम की तरफ आ रही हूं तो मुझे यह लग रहा है कि जैसे हाला जो है कुछ समझ में नहीं आ रहा जिसे मुश्किलात की तरफ तो हैं लेकिन इसके बावजूद बहराल खुला हुगा है तो फिर भी सबसाल है साहिर मुझे ऐसा लग रहा है कि घरीब के लिए तो एक खजूर लेना भी मुश्किल है हमारे घर ला का शुकर ला का करम है हमें इतना महसूस भी नहीं होता थोड़ी बहुत रेर्स उपर नीचे होते हैं लेकिन उनसे पूछें जिनको एक खजूर लेने से पहले भी सोचना अधियत का शिकार है परिशान है चीनी कहा जा रही है आटा कहा जा रहा है मतलब आपको अजीव सूरत आरह लेकिन रमजान में अल्दाला की तरफ से हो जाता है यह अंदाज लोग एक बात यह भी होती है नहीं कि बहुत सारे लोग मिल के करते हैं सब के लिए करते हैं तो सब चाहर को अगया औरह जार कर ने हमें फ़रीद के लिए को कि बहुत से लिए करें दो चोरवाले के पास जब मैं गया हूँ मैंने का यार शेरियर सब हमें आप से एक रुपया भी लेना आराम है यानूर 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 मंगते खाली आत न लोटे कितनी मिली खैरत न पूछो उनका करम फिर उनका करम है उनके करम की बात न पूछो हाल अगर कुछ अपना सुनाया उनके करम का शिक्वा होगा हाल अगर कुछ अपना सुनाया उनके करम का शिक्वा होगा मैं तो बुरा हुना लेकिन मेरी लाजर है किसके हाद न पूछो उनका करम फिर उनका करम है उनके करम की बात न पूछो रश के जिना तैबा की गलिया हर जर्रा फिर दोसे पदामा चारू तरफ अनवार कारम रहमत की बरसात न पूछो उनका करम फिर उनका करम है उनके करम की बात न पूछो मगते खाली हात न लोटे कितनी मिरी खेरात न पूछो बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया अज़ाने फैसला जब अच्छा तो बात हो रही थी महंगाई की और कुछ अपील करने की तो आपा आपके पास है आप जो कुछ कहना चाहती है कह दीजे महंगाई को कम होना चाहिए और यकिनन यहापने हुकूमत वक्स से इस बिखतलाफ से लीडर से अपील करनी है कि वरीब हो कि नहीं सोब्से अपील करनी है है आपा देखे हैं बात बड़ी सिंपल है हम मांगना छोड़ देंगे तो नीचे वाले भी मांगना छोड़ देंगे हम भी तो मांते है ना जाके पाकिस्तान को क्या बना दिया है लोगों से उसके बाद हम कहते हैं हम तो dec oynangen मुझे बता हैँ ना मैं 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 किसी चीज़ के एक हमारे बच्छों को नौक्रियां है नौक्रियां मिलनी चाहिए। क्या तालीम है तालीम मिलनी चाहिए। मतलब देखिए ना यह तो आप गदागरी को यहां रो रहे हैं हम तो बड़ी बड़ी जगह पर जाकर मांगते हैं तरह में मूग खाता है आंख शर्माता है जी लेकिन तुबी वेरी ऑनेस्ट जो गरीब तफका है जो हुकमरान हमारे बैठे में चाहे वो कोई भी हो एक्स वाई जैट वो औरंगी कुरंगी या लहौर या पिंडी या कहीं भी जाके देखें आप लोग इस वक्त परेशान हैं लोग जो है ना जो सफैद पोश्ट लोग जो है ना वो बिचारे भीक मांगने पर तयार होगा उजिया हालत होगी बहंगाई की और खुदा का वास्ता या तो आप कर दें या खुद कुछ कर लें जी लेकिन वो वादे कैसे पूरे होंगे वो तो अच्छा मैं एक बाप मांगते हैं आप लोग लगता वो आपके लिए मांगते हैं मेरे लिए मांगते हैं वो तो अपने लिए मांगते हैं वो कभी उस फंड का हिसाब कीजेगा उस फंड का हिसाब कीजेगा जो पाकिस्तान को ना चीजे बनाए, ना रोड बनाए, ना कुछ और करें, ना साफ पानी दें, मतलब आप 73 सालों में पीने को साफ पानी नहीं दे सके, हर घर में बिजरी नहीं दे सके, हर बच्चे को तालीम नहीं दे सके, और आप पाकिस्तान बचाने निकलते हो, सब के सब पाकिस्तान बच सकता चाहिए वो कोई भी पार्टी हो वो it doesn't really matter हमारी पार्टीों के हकीकतें जो हैं वो सिर्फ इतनी है कि अगर एक आदमी नहो तो पार्टी नहीं होती यह तो हमारे हकाइक हैं किसी पार्टी को उठा लें आज भी कोई किसी के नाम पर पार्टी जिंदा है कोई किसी के नाम पर पार्टी जिंदा है कोई किसी के नाम पर एक नून लीग है एक तरीक इनसाफ है एक पाकिस्तन पीपल्स पार्टी है एक MQM है मतलब मुझे समझ में नहीं आता ऐसा क्या हमने कर दिया है लेकिन यह शुर आप लोगों को आना चाहिए ये शवर आप लोगों को आना चाहिए आप लोगों को अपने हक के लिए खड़ा होना चाहिए अगर आप नहीं खड़े होंगे तो ये सब बेकार है ये सब बेकार है जो कुछ हम कहरें आपको खड़ा होना चाहिए आप कब तक इंतजार करेंगे बेरूनी इंदाद का कब त पौकरी तलाश करने की जरूरत नहीं है अपनी तुमें ये फूल बनाने आते है ना इसके हार बनाने आते है इसको बनालो लगिन पैसा अपना कमाओ पैसा अपना कमाओ, इन लोगों से कुछ नहीं होगा मैं आपको बता रहा हूं, अन्सक्रिण बनो आगे बढ़ो, बिजनस करो, खुद करो, कुछ मटी के खिलोने बनाते हो, उसको रख दो तेखें, एक बात याद रखना, पाकिस्तान को तुम्हारी जरूरत है, तुम्हें पाकिस्तान की जरूरत है ये जो लोग जिनकी हम बात कर रहे हैं ना तो इनको पाकिस्तान की जरूरत है ना इनको पाकिस्तान में रहना है इन पर मुश्किल पड़ती है ये बाहर चले जाते हैं इनके बच्चे बाहर तालिम हासिल करते हैं इनके बच्चों के लिए फ़जे होती हैं, इनके बच्चे अगर कहीं जाएं तो आसपास के लोग लिए लिए पर चलते रहते हैं, आप सोचो यार वो मिनरल वाटर की चाय पीते हैं, तुम्हारे घर के नलकों में पानी नहीं आता, ब्रेक है आसमा से नूर की परसाथ है, या नूर या नूर या नूर या नूर मतलब भाई दूसरी शादी नहीं, पहली है जिसकी हो, दूसरी की जिम्हारी नहीं है, पहली ही जिसकी शादी हो, हम उसका निकाब पढ़एंगे, मैं सच कहा रहा हूं, ऐस उसके रीजन है, रीजन यह है कि हमारे हाँ जहेस बड़ा मुश्किल हो जाता है, अगर आप जहे यहां पर हम्मी नमाज ही पढ़ते हैं मतलब सारी पढ़ाने के लिए पेरी फी सब्रील्ला खिजमा थाज़े रहा नमदे यह आप अगर नहीं भी कहते हैं तो हम आप भी को बलाते हैं वो ऐसा कुछ नहीं, आप बिल्दू प्रिकर नहीं करें, तोक्साब, जी, खेर से आप भी अपने सेरे के बाल, मैं सेरे के फूल से बाल करें, आप करवाई लें, डॉक्टर भी होनी चाहिए, अच्छा, आप बात कर लें, तो इसी रोजे के हावाले से बात कर लेते हैं, मैं तो आप अपने ऊपर ये तशदुद कर रहे हैं, कौन सा हुआ, मतलब आप सोची है कितने साल हो गए डॉक्साब आपको, अब तो, अब बनता है डॉक्साब, सब आज पहला रोजा है, यह यह आगी इनके लिए परिशादी हैं यह तो है यह यह जरूरी परिशाने हूँ दो है जाहता हूं अब आपको शादी होनी चाहिए अगर कोई डाउ Dao University of Health Sciences MBBS, MBBS जरूरी है Dao University of Health Sciences की अगर कोई डॉक्टर है जो बाकई genuinely settle होना चाहती है और मैं डॉक साब को कहता हूँ कि डॉक साब आप अपने वालदें से, अपने वालदा से कहिए अप गारंटी आप ले रहे हैं? आपकी? जी, शोर के बहुँड पर, बहुँड बहुँड, बहुँड बहुँड बहुड बहुड नोरीकर मैं वटरफल ऐसे बहुड पैसे हूए हुड तो आप जरूर करें कोई तो मिथा कायम करें कियार, 27 में निका कर लें और एत पर रुखसत ही हो जाए, and that's about it. और किसी का पाई नहीं लगना, किसी का एक रुपया भी ना लगना, और मैं जितने अमीर लोग हैं, उनसे रिकोर्स करता हूं, और गरीबों से रिकोर्स करता हूं, बहुत सारी चीजें बहतर हो जाएं, इंशाएं. Am I right or wrong? Yeah, exactly you are right. पक्का? पक्का. तो फिर आपके beauty palace का इसका, उसके सब क्या हूं? नहीं, तो करोना नहीं हमें यही सिखाया है, करोना नहीं क्या सिखाया है, करोना में यही सिखाया है, सादी. वा, सुभान अल्हा, सुभान अल्हा, शादी बनाव सादी. और इन्हों नहीं अलान किया है, आप इनको सौ शादियों पर बुलवालें, यह चार्ज नहीं करेंगे रहें. इंशालला. और यह मैं सच बता रहें, इनसे बगैर कुछे कह सकता हूं. इनसे बगैर कुछे मैं यह कह सकता हूं. और सभी यह बात तो है कि लड़की वालों पर वाकी बोच नहीं पढ़ता है, जो में देखा है. बहुत पढ़ता है. जो आज कमाग एक दुछर है, कि जो इसको फारोख कर कि आओ फिर उस्मान इगनी ने देखो सपोर्ट किसना मुस्लमनों को इस दूसर को सपोर्ट करना उस्मान इगनी ने पिछे बेच दिये जाओ यारे महिंगी तरिल करके खरी 200 ृृ की जिरा एक रिवाद में 800 ृं में 800 ृ यह वह लड़के जाद मेगाने तो है कि लड़के की दो बढ़ जिम्सेट के तो ना वे उन कहा चाहिए। मैं कुछ फूछर्स हैं या लड़के वाले देते हैं लड़की वाले देते हैं लड़के वाले नहीं देते लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है आप तमाम लोगों से कि सादगी को अपनाएं और कोशिश करें कि हम किसी ना किसी तौर पर कुछ बेतर कर सकें अचा जी तो डॉक्टर साब आप रहे गए थे आप भी कुछ अगर हकूमत वक्स से अपील करना चाहते हैं और हिजब अफ्तलाफ से भी जी मैं तो अपील सब्सक्राइब करूंगा कि आप हेल्थ को प्लीज कवर करें क्यूंकि मैं ऐसा डॉक्टर में देखता हूं बहुत प्रॉब्लम होती हैं बहुत लोगों को प्रॉब्लम होती हैं प्लीज आप इमर्जिंसी बहुत अच्छी करें कोविट के वाड्स हैं उनको भी सबसेडाइस करना चाहिए या कोशिक करना अगर फ्री में हो सकें तो वो करें में तो यह अपील है सबसे इंपॉर्टन हेल्थ हेल्थ अगर अच्छी होगी तो बाकि सब चीज अच्छी होगा अच्छा कल से हमारा तक्रीरी मुकाबला शुरू हो रहा है कल प पाकिस्तान से वो बहुत अमेजिंग वेरी कोशिक लिए अगर आप में तैलेंट है तक्रीर का तो सामने नंबर आएगा कॉल कीजेगा और मुकाबला में शामल हो जाए पर्सों से मारा तक्रीरी मुकाबला और मुकाबला बैद बाजी यानि शेर उशारी का मुकाबला दो से जुने की ये सौवात है आसमा से नूर की परसाथ है यानू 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 वेल्कम बैक और यहां पर हम मौजूद हैं मेरे पास दूसरे वो कहां चले गए हैं आप लोगों रखे नहीं हैं मेरे मुझे ब्रैंड पॉइंट जरा दे दीजेगा हम यहां टैंक पर मौजूद हैं टैंक पांच जायकों में दस्तियाब है और कमाल किसम के टैंक जो हैं वो पर किसम काया ओद जायके परसंद हैं लेकिन ऐसके अदर आप उसकह चाहत कोली बोगोज़ को छोह जरता हैं और जादा पो उसक्त हें करना उसक्ताएं वे व्हां चाहिस मैंनोच क्तिया बिंड़ किसम अज जायकों भाड हैं अधर ग्भारे रह्ली मैंगैं थांगा है वी पानी दालेंगे, तो खोना को तुटे एंगे, तुट पानी डाला हमें, तिक एंगे, हम धोटो, तुटो, जा खिरें तैंगे एग्षा वान्पिंच में शुगाईक घाएक तूगाईक उपर ने से हैं एगर अन्टो बालने सुगाई डाले लेकर गर लागई कर एकोडीए वरना वरना नो नीट, कभी शुगर नहीं भी शुगर के बगई भी बन सकता है एंट रोज के आप जगार र सकालाक। वो है कि उद्स नहीं से अगिए नियों पोले कालो हुआ है कि आपनी आपनो जो आपना इक्पीरेंस टांग के बारे में चाहते हैं इस प्रसे हैं तो अपना एक्स्पीरिंस टांक के बारे में छाइगा शोड़ो किस इस दिल्जे को तो दो इक दो देखे पकड़े, यह पकड़े, thank you very much. नहीं हो रहा, आप हो गया, इसको लेखे, इसको लॉप खोगा. इसको निकाल जुझेगाप, मैं आपको साथ यह बता दू, जूप हमारे पास है और जूप बड़ा कमाल है, जूप रोस पेढल वालों का है, 260 Kalori अबसुआब कर लेता है अब अगर आप अगर आप अबसुआइड खाना चाहते हैं तो आपको कुछ करने की जूरती है एक प्लेट लीजे उस पर सबसे पहले जूब की एक शीट टाले और उसके बाद रखें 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 और रखें हैं व्राइड भीफ जब साथ मैं को दम हटा दो मिच्छव स्काफ मिच्वाश है टोस्टाम का ओधा है क्यां तर द मिच्वाश और रोगभगों साथ मिच्वाश में दोना है तर लीनियु में सबना है हमारे घरों के अंदर होता है, so thank you Mitchells, thank you Mitchell for the tomato ketchup as well, handpicked किया जाते tomatoes, और साथ-साथ यह जो ही आपको refresh करता है, energize करता है, so thank you, and then tang हमारा तयार है, this is wonderful, look at that, so finally we did it, finally we are all good, याद रखिये, tang के 5 जाएके हैं, मैं आपको बता दू, उस, वो पांच जाएके कौन-कौन से हैं, orange mango, moss me pineapple, lemon and pepper, shamil ice के अंदर, और आज हमने आपको tang का एक बताया है, कल अगर इन लोगों ने मुझे एजाज़त दी, तो मैं tang का अपना एक्स्पिरेंस शेर करूंगा, कि हम कि Tang sir, यह नहीं पिया मैंने, Ambika के अंदर भी पिया है, I'm telling you honestly, this is just like, यह तो सुखा भी खाते हैं लोग, seriously, मैं आपको, अच्छा मैंने बोला नहीं है, बोला नहीं है, but that is very true, कभी आपको त्राय किया है, बिलकुर, बही टेस्टी होता है, और बहुतनी होता है, और बहुतनी ह आपको अपनी कोई टाय की लिए बहुतनी है, अच्छा मुझे बताते रहीं कितना है मेरे पास, कितने लिए मुझे लोगे लिए इस इसारह हो तो मुझे बता दिलेगा, आपको अपनी कोई tank से जोड़ी भी याद है, मैंमा ने कहीं चुपा के रख रखा वह था है, प्रि कि अबने आपके अफ्तारी के आफ्तारी के खाहनी का का यह को खुल जाता है तो फिर इसको कि अमधर जाते हैं तो Sa Starbucks बांगे हैं एक पाद जाता है गया जाते उपके बैंद मैं तो कि अभी तुब क्मिनेशन्स कंबनेशन के वहे बनेशना थैए आपको थी आप अपना हमें हमें अपको बाट सारे कॉम्विनेशन टारेकों जरूलने का हुए अगर जैजली बतारतों टैंड को एक शाड़ान आपको दोगता है आसमा से नूर की परसाथ है या नूर या नूर या नूर या नूर पानी खोल दीजीगा प्लीज आपने खोला पानी थांक्यू वर्य मच्छ थोर से मैंने गीले किया हाथ इसके बाद डैटॉल मैंने लिया और डैटॉल मेरे पास आगया अब इन हाथों को मैंने अच्छी तरह से रगड़ना है यह जो इनके बीच की जी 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 इस तरह से कर सकते हैं ताके जर्म्स ना लगें बर डैटॉल आपका बहुत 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 शुक्रिया अलसो पीजा पॉइंट वो है जहां आपको बड़े मजब मज़े के पीजा मिलते हैं 55% डिसकाउंट है अगर आप आउन-लाइन ओर करते हैं मेरे तमाम महमा बहुत बड़ा वक्त होता है दौने का तो आए दौा की तरफ चलते हैं प्रिम्लार आडें हिं आला आला आए इन आदा आर मुहम अर्श को दोर दोर्शनियों आलियों आलियों पाली हो बारी हो सली जो है पूलाब तो बार्लं इसाएं कि नहसे लुणा कि पियाक भ्लाहिम् या भेसा कि हिए समावाग ती वा रहुर्ब मुढ मेखगा हुं मेखगा हुं यहाद गुम् जह eine करह वा रहम का डार्हिम् या अरहम जрий रहमान दी पूला हिम् या छंके चेल पैसा हुं या सुल्टान या अर्हमर्राहिमी या रह्मा या रही या हन्नान या मन्ना एख खालिक एमालिक तेरे बंदे तेरे बंदे आज तेरी तौफीद तेरी अता से अश्यर रह्मत की आज पहला इफ़तार है हर करफ अन्वार उत जल्यात को नुजूल हो रहा है एख खालिक एमालिक आज जहन्नम से गुनागारों को आज़ाद किया जाएगा एलग जिन उफश नसीबों को तो जहन्नम से आज़ाद फर्माए तो उसी के सद्खा हमें जहन्नम से आज़ादी अता फर्मादे ये मामों क लिखे निजी से घरंदी हम के अ करदाशथ नहीं होती है ऐ खालिगों मालिक हमारी बेह साब हमारे बाखशेses जो कोई बीमार श्मिल है ए खालिगों मालिक तो सारे बीमारों को श्रिफाता कर दे एख खालिक हमारी गलतियों का मुआफ कर दे हरमें ने तैयलेंगे दर्वाजें हम मुसल्मानों बर्बंद हो चुके हैं ए रह्मान ए रहीम हम तुझ से आफियत के सवाली है हम तुझ से आज इस रह्मत के अश्रे के पहले रोजे पहली इफ्तारी कबूलियत के लमात में तुझ से रह्मत के सवाली है ए लग कोरोना वाइरस का खातिबा फर्मा दे ए खालिक हम तेरे अज़ाब को बर्दाश करने ये ताकत नहीं रखते हम बहुत कमजोर है ना दबा है ए खालिक मालिक ए अहनारमना नदयान असलफान ए सुबहान ए लग जितने हाथ पर ली बारगम भेले हैं जिन के आसों बे रहे हैं ए लग उन्हीं के आसों के सथपे ए खालिक जो कोरोना वाइरस में मुद्बा हैं तो उन्हें शिपाता पर्माने जो वेंटिलेटर पर हैं तो नहीं विशिपाता कर जो आईस्यença हैं तो नहीं विशिपाता कर दे ए खालिक हमें हमारे बच्चों हमारे एले खाना को हर तरहां के वारेसES खुशस्अ करोना वारेस माफूसर्माणा एल्लब बेवलादों की सुनी गोद को अबाफ कर दे ए रह्मान ए रहीम ना जान कितने हाठ तेरी बारगाम में पहले हुे है ए हृमैलिक व्हे। कितने ही बेवलाद زाइ सुनी गोद कर दे मैं ये क्यम कोँ हूँ मुझ को यह अता हो वँयता हो लब गुला इलागा इलागा इल्ला मुहमद रसूलुलागा जब हम वापस आएंगे तो अजान मगर्ब का वक्त हो जाएगा तो आप दुआइं जो हैं मुझना शुरू कर दीजिए ये कुबूले की घरी होती है हमारे इस पहली रमजान की अबादत को कबूल फर्माएं मुस्तजाब करे हमारी वो तमाम दुआइं जो हम मांग रहे हैं मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बार आप एकबर इस सानी लगऑा आप एकबर ऑच्पर एकबर आप एकबर आप एकबर अश्हाद ओना इलाह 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 अश्हाद ओना इलाह इलाह अश्हाद ओना मुहम्मद रसूल ओना इलाह मुहम्मद रसूल ओना इलाह अश्हाद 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 ओना इलाह